नमस्का आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं इस अनोखे प्रोग्राम में अब हम चुरुआत करने जा रहे हैं इस अनोखे प्रोग्राम की दोस्तों ऐसे कहा जाता है सपने उनी के साकार होते हैं जिनके सपनों में जान होती है पंखों से कुछ नहीं होता होसले से उड़ान होती है सपने वो नहीं होते जो हम सोते वक देखते हैं सपने वो होते हैं जो हमें सोने ही नहीं देखते सपने देखना भूरी बात नहीं है लेकिन सपनों को साकार करना अपने आप के लिए एक बड़ी चुनोती होती है इसके दोरान बहुत से रुकावते आदी हैं जैसे आत्मविश्वास की कमी लेकिन ये रुकावते होते हुए भी लोगू की चाहत है सफलता, सुख और शान्ती पर बहुत कश्ट करने के बाद भी लोगों को ये नहीं मिल पाती और फिर सभी अपने नसीब को कोशने लगते हैं मगर मैं आपसे जरूर कहना चाहूंगा के हाथों की लकीरों से तकदीर नहीं बनती, तकदीर तो उनकी भी बनती है जिनके हाथ नहीं होते हैं ये सब हो सकता है, हाँ, जरूर हो सकता है और ये सब हासिल करने के लिए चाहिए ज्यान, वही ज्यान जो हमारे अंदर ही छिपा हुआ है आपके अंदर ही अनंत शक्तियां है, जिनका आविशकार करके उनका सही उपयोग करना सीख ले, तो आप भी जीवन में सफलता, सुख, मन की शान्ती और जो चाहिए वो सब कुछ पा सकते हैं यह एक युवा ट्रेनर है, जिन्होंने 18 साल की कम उम्र से ही स्टेज पर ट्रेनिंग और लेक्चर देना शुरू किया उन्होंने 19 से भी ज्यादा गुरूओं से ज्यान प्राथ किया है आज वे माइन ट्रेनर, योगा चारी, NLP ट्रेनर, हिप्नो थेरपिस, रेकी मास्टर है इतना सारा नॉलिज लेने के बाद अब उन्होंने अपना ये ज्यान लोगों में बातना शुरू कर दिया जिससे सभी इंसान अच्छी जिंदगी जी पाए वे अलग-अलग विश्यों पर ज्यान देते हैं जैसे आवर मास्टरी, NLP, हिप्नोटिजम, I love money, Mind Yoga, Personality Development, Leadership Management, Communication and Marketing, Memory Workshop, Art of Successful Parenting, Public Speaking, Student Counseling, Smart Student Workshop, Train the Trainer Program और श्रीमत भागवत गीता के सम्मंधित प्रवचन भी देते हैं इन्होंने कुछी सालों में एक लाख से भी ज्यादा लोगों को ट्रेनिंग दी है उन्हें अनेक पुरसकारों से सम्मानित किया गया है उनके लेख समाचार पत्रों और मैगजिनों में भी अक्सर प्रसारित होते रहते हैं उसी तरह वे बैंक, कॉर्पोरेट आफिस, स्कूल, कॉलेज, सोशल और्गनाइजेशन और गॉर्मेंट आफिस में ट्रेनिंग देते हैं पूरे भारत में, अलग-अलग शहरों में उनके प्रोग्राम होते हैं व्यक्ति अपने मन की शक्तियों का उप्योग करके अपने जीवन को सार्थक और सुखी बना सके ऐसी शिक्षा वे आसान और प्रभावकारी धन से प्रदान करते हैं यहां जीवन पढ़ाया जाता है, भविश्य से जोड़ा जाता है और काम्याब किया जाता है किसी ने सही कहा है, इस दुनिया में कब आना और इस दुनिया को कब छोड़ के जाना हमारे हाथ में नहीं है मगर इन दोनों के बीच में कैसे जीना ये तो जरूर हमारे हाथ हुए है और हम ही इसे decide कर पाएंगे तो यही positive बदलाव आपकी जिन्दगी में लाने के लिए आपके सामने उपस्तित हो रहे है Mind Trainer and Motivating Guru Mr. Yogish Dayhandi Yes, I can do it मेरे आवाज आ रही है Can you hear my sound? Can you see me? चाट में लिखे Yes Thank you very much सभी लोगों का सौववित करता हूँ मेरा नाम यह होगे Mind Trainer और सभी यहाँ पे आए है मैं आपको एक promise कर रहा हूँ इस workshop को शुरू करने से पहले वो promise बड़ा है यह session जो है 90 minutes का आपके live को पूरी तरह से बदल देने वाला है मैं चाहूँगा कि इस session के अंद तक जुड़े रही है मैं देख रहा हूँ काफी सारे बच्चे हैं काफी सारे parents है एक चीज जरू कहूँगा जो भी चीज आप कोई पढ़ते हो ना किताब उसका जो पढ़ने के बाद जो आपको याद रहता है वो है 10% हमारा मैंड 10% उसको याद रखता है लेकिन कोई चीज अगर आप देखते हो in the form of photograph तो हमारा मैंड उसे 30% याद रखता है लेकिन कोई चीज अगर देखते हैं in the form of video जैसे आप मुझे देख रहे हो तो आपका मैंड आपका मैंड जो है याद रखता है 50% मगर कोई चीज अगर आप अनवो लेते हो ना experience तो आपका मैंड उसको रखता है याद 100% जरूर कहूंगा यह जो सेशन है ना वो पूरा practical है पूरा प्राक्टिकल हम चीजे सीखने वाले है तो मैं चाहूंगा कि आप अपने वीडियोस को रखिए क्योंकि मैं आपको देखना चाता हूँ कि किस तर लेवल का आप यहाँ पे activity करने वाले हो किस लेवल का आप अपने 100% को देने वाले हो मैं ज़रू कहूंगा इस प्रोग्राम को involve हो जाना है यहाँ पे काफी सारा meditations रहेंगे activity रहेगा कुछ सारे games भी रहेंगे बच्चों के लिए तो यह सबी जो चीजे है यह अनवो के लिवल पे है एक mind के लिवल पे है तो ज़रू कहूंगा वीडियोस को और रखिए और 100% दीजेगा क्योंकि यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि आपका participation 100% चाहिए क्योंकि मैं ready हूँ तर activation को सिखाने के लिए और आप भी ready हो जाहिए जिस लेवल की energy मैं चाहता हूँ कि आपके अंदर वो आए क्योंकि जितना ज्यादा आप एनर्जी लाओगे उतना ही ज्यादा आपका mind उस चीज़ों को सीखना लेगा सीखना चाहिएगा और ज़रू कहूंगा यह program शुरू होने से पहले यतने सारी मम्मी पापा जो आज आए है उस सभी चीज़ों सीखने के लिए आपका एक रोल है जैसे आप job करते हैं आपका एक रोल है कि आप एक business करते होंगे लेकिन एक बड़ा सा रोल आपका है कि आप एक parents हो और बच्चों की development चाहते हैं कितने parents हैं जो बच्चों की development से आए कितने लोग हैं या सभी चाहते हैं मगर यह ओर और डिवलप्मेंट जैसे वह हेल्फ के लेटेड हैं पढ़ाई के लिए हैं या फिर बच्चे के अंदर सभी जो प्रॉब्लेम से उसको खतम करना चाहते हैं मैं बताओ एक चीज हम बच्चों की डिवलप्मेंट चाहते हैं उ यह जो सफल लोग हैं उनके जीवन के अंदर उनके पैरेंस में जो भी कॉलिटी टाइम दिया हैं तभी जाकि वो सफल हुए हैं लेकिन एक सत्य में आपको बताना चाहूंगा शाय यह सुनने के लिए अच्छा ना हो आपको अच्छा ना लगे लेकिन सत्य हैं जितने भी स टाइम जो है अपने कारी के उपर दिया और वो टाइम अपने बच्चों को नहीं दे पाए और इस वज़े से उन सफल लोगों के आज बच्चे क्या कर रहे हैं शायद आप और में नहीं जानते इसलिए मैं कहता हूं आने वाले 90 मिनिट्स आपका कॉलिटी टाइम होने वा रहे हैं बच्चों की प्रूग्रेस की बात कर रहे हैं तो आप मुझे बताना है जब बच्चों को उपर काफी सारा खर्श करते हैं या फिर उनको महेंगे महेंगे किताब ही लाके देते हैं या फिर स्कूल्स के अंदर काफी सारा हेवी खर्श होता है लेकिन जो नतीजह म आपके बच्चों के ऐसे क्या-क्या प्रोब्लम्स है जिससे आप बाहर आना चाहते रहा हूं जरूरू उसका सोलुशन बताँगा और वह सोलुशन ऐसा होगा कि जड़ से उसके प्रोब्लम को आज कतम भी करने वाले हैं तो मैं देख रहा हूं काफी लोग हैं प्रोब्लेम को बता रहे हैं ओके लीदी में बूरे पढ़ा है में ध्यान नहीं लगता और भी है जैसे सागर सर बूर रहे हैं मोबाइल एंटी वी बड़ा प्रोब्लेम बच्चों का यह हो सकता है हो सकता है याद नहीं रहता है सब्सक्राइब करें मोबाइल टू मच यह सर मैं आपको दाना चाहूंगा इसका सोलुशन में बताऊंगा मोबाइल टीवी का आश्वार्य टीवी ओवर आक्ट्यू तो तापस ओके सरे या मैं मैं डूनों वह बूर रहे हैं मैंश्वारिया गेम्स बहुत खिलते हैं ऐसा बो रहे हमेश्या तंक करता है हं ठीक है आपको बाख यह सोलुशन है आप इस टडी नहीं करता है ओके वोपाल सर बोचाह कि नौ लो मैब्स पतसंद बच्चे कुछ आ ओके प्लेइंग गेंज्ट हो के मैं बता दू इस भी प्रिवब्लेंग जो आप बता रहे हो ना उनिबता साथ सालों से सवाल कुछ था मम्मी बापा मुझे आके कहते है सर मेरा बच्चा बहुत गुसा करता है यानि वो उसका इतना इरिटेट हो जाते है कुछ भी बोलो तो या डिसिप्लीन नहीं हो कोई पी करेगा कंपेर करता से मेरे पास नहीं है एकजाम करने के लिए बहुत सोच जाएगा लेजिए हो चुछ काम करने के लिए बोलो नहीं करेगा confidence की कमी है, frustrated हो जाता है, stress लेना, या memory बहुत problem है, हमने काफी सारे tuition लगाए, class लगाए, लेकिन memory बहुत ही जबरदस, बहुत ही problem है, demand तो इतनी करता है, कि मज़े चाहिए, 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 generation gap है, हम कुछ बोलते हैं, रिस्पेक नहीं देता, depressed हो जाता है, health issues है, TV, mobile, अरे बापरे, यह तो wholesale में problem चलो है, अभी तो, यह wholesale में problem चलो है, तो कितने लोग है, इन सभी problem का solution चाहेंगे, कितने लोग चाहेंगे, मैं देख रहा हूँ, काफी सारी parents है, ममी पापा है, जरूर कहूंगा, मैं आपको exact solution बता रहा हूँ, घ्यान से सुने, यह session, ऐसा नहीं रहेगा, कि हम पूरा theoretical जानेंगे, हम अनगो लेंगे, practical करेंगे, यह सभी problem का solution है, और आज के समय के लिए, बच्चों के लिए, एक जबरदर चीज हमें सिकानी पड़ेगे, जिससे बच्चे का कोई विस समय से प्रॉब्लम से आप बहार आओगे, वो क्या है, पता है, आपके बच्चों की आज, third eye activation करनी है, Yes, my defense, क्या होती है, third eye, third eye जिससे अग्या, चक्र, पीनियल ग्लैंड, होर्स आए, डिवाइन आई, दिवये, चक्षू, या फिर वोधी, नेत्र, या फिर मिड ब्रेन के अंदर, एक छोटा सा पाट, पीनियल ग्लैंड, या फिर सातों चक्रों में से सबसे पाउर्फुल च है, अध्या, और मैं जरूर कwegenगा, इसा अध्या चक्र की जो पावर है, हमारी ब्रेन के अंदर, कॉंसेंट्रेशन को बढ़ाता है, memory को इंक्रीस करता है, हमारी intuition पावर को इंक्रीस करता है, और vision या निकलपनाशक्ति Yakो मेंका बढ़ाता है, और बताओ यह अध्या चक्रा बच्छा शान्त हो जाएगा उसका माइन स्टेबल हो जाएगा और जो भी गलत आदेते हैं टीवी गुसा करना ना सुनना वो सभी क्लीन हो जाएगा एक चीज उसके अंदर एक बहुत ही बावर्फुल आएगी वो क्या है उससे पहले में आपको एक छोटा सा वीडियो दिख मनसकार स्वागत है आपका जीनियो देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ रोहिच सरदाना और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसा फामूला जो आपके बच्चों को जीनियस बना सकता है जी हाँ आज हम आपको कुछ ऐसे सुपर जीनियस बच्चों से मिलाने व बच्चे ये काम कैसे करते हैं? इनको ये ट्रेनिंग कैसे मिली? और इनका कमाल क्या है? हम आपको इन बच्चों से मिलाएं उसके पहले फटा फट इस रिपोर्ट में देख लीज़े। ये किताब से हवा नहीं कर रहें, बलकि ये बच्चे ऐसे ही किताब हिला कर दो मिनट में पूरी किताब पढ़ लेते हैं। और अब जो आपके सामने होगा, वो विज्ञान के लिए सबसे बड़ी चुनाती हुए। ये सब बच्चे आँखों पर कपड़ा बान कर सामने बैठे आदमी के शरीर के अंदर जाकर उसमें छिपी बिमारियों को चुटकियों में बता देते हैं। क्या ये कोई जादू है या नजरों का फेर या फिर कोई तरकीव। 1997 से जपान के हजारों बच्चे ऐसा ही सब कुछ बड़े आराम से कर रहे हैं। अब भारत में आपका बच्चा भी ये सब कुछ कर सकता है। लेकिन कैसे ये देखने कैसे पॉसिबल है कि हम आखे बन करके देखने वाले हैं। और ये सबी knowledge पता हैं। आज हम यहां पे सीखने भी वाले हैं। तो कितने लोग excited है थड़ा को खोड़ने के लिए आके बन करने के लिए देखने के लिए। कितने लोग excited है और जरू कहूंगा जो भी ममी पापा बेटे ना उनको लगता है कि सर आप मुझे पहला सिखाई है क्योंकि हम सीखना चाहेंगे बच्चों को बाद में सिखाई है क्योंकि यह जब हमने पहली बार देखा हमें लगा कि हमें भी आना चाहें मगर आपको बता लोगों ने यह सुना है जाशी की राणी आके बन करके लड़ाई करते थे कितने लोगों ने सुना है खाफी लोगों ने यस कितने लोगों ने यह सुना है संब्राट अशोक शस्र चलाते थे यस सुना था लेकिन जब उसकी बारे में साइंस था वो पता नहीं था इसकी प मेरा नाम है योगेशा माइंट्रेनर थर्ड एक्सपर्ट में पिछले साथ सालों से जीले सिका रहा हूँ मेरा जो बर्थ-प्लेस है वाड़ महाराश्रा पैठन यहां पर हुआ है मैं महाराश्रा में अभी और अगवार में फिलाल रहता हूं तो मैं स्कूलिंक के अंदर जैसे मेरा 10 से लेके के जी घंतक मैं इंग्लिश हाई स्कूल में बढ़ा रहा की मेरे जहांपे बता रहाँ के छा मेने हंडेट अपने से 39 मार्क्स थे और जरू कहूंगा जब ये प्रॉब्लम में फेस कर रहा था पढ़ाई के मामले में तो आपकी बच्चे भी होंगे जो पढ़ाई में शायद बहुत तकलिफ देते हैं कितने बच्चे पढ़ाई में कमज़र हैं आपके बच्चे पढ़ाई मे पढ़ाई में एक चीज जडरू करिये क्या है बच्चे जब कितब ने करते इसलिए जो मेरा का करना है बच्चे को कोई भी किताब देना किताले इसको पड़ने के बाद मुझे में बता अगर आपका बच्चा एक एक शब्री गाता ago कि या है यह वो किताभ पर हार individual कम सब मगर वो कुछ भी ने बता पारा है और ऐसे ही कुछ भी बोल रहा है इसका मतलब उसके concept clear नहीं है उस शब्दों को नहीं जान रहा है वैसे ही वो रट्टा मारते याद रख रहा है और ये रट्टा मारता उसको पसंद भी नहीं है और पड़ाइ भी दूर की बात है पता चल जाएगा ना तो बच्चा पढ़ाय में इंटरेस्ट लेगा उसके concept clear होंगे और वो first आएगा कितने को लगता है ये करेंगे तो होगा कितने parents को लगता है इसा किया तो काम करेगा क्योंकि पता है काफी में बच्चों को देखता हो जो counseling करता हो तो उनकी मम्मी पपा क काफी high class लगाते हैं अब लगाओ मगर बच्चों के पहले concept clear करो जो मेरे नहीं थे और मैं बताओ इसलिए मैं काफी चीज़े रटा मारता था और इसलिए याद रखता था मेरे एक दोस्त भी थे उनका भी यही problem था लेकिन मैंने एक चीज़ सिखी थी और वह बहुत ही सु करूंगा यह चीज़ को मेमरी पावर को बढ़ाने के लिए पहले मन के शक्तियों को बढ़ाना जुरूरी है माइंड मेमरी पावर यह बहुत ही सुंदर सा किताब या फिर ऑनलाइन कोर्स था जो सीडी या पर कैसेड्स तो 2005 के अंदर मैंने सिखा था कोई भी चीज अगर स का रिजल्ट है और मिझे 76 मास आए थे और यह ज्यादा नहीं है लेकिन मेरे लिए काफी थे हैं क्योंकि मैं पढ़ाई के अंदर बहुत ही अभी ग्रो कर रहा था बाद में मैंने ग्राइजूशन किया बीटेक मेरा हुआ है और बाद में मैंने जॉप प्रिफर किया लेकि लेकिन यह सिखाते समय मैंने कुछ और भी प्रोग्राम के अंदर सिखाने वाला हूँ पहला जो प्रोग्राम में आज हम सीखने वाले थरड़ाई को अक्टिवेशन को करके बच्चे देखने लगे बाद में यह कॉंटिटी बढ़ने लगी बढ़ने लगी सभी तक मैंने साधी साज़ी साधी 4,000 सभी जादा बच्चे को training दिया है आंके बन करके देखने का और ज़रू कहूँगा बच्चे है पेरेंस है उनको ये सभी knowledge देता हो और ये देने के समय पे में और भी एक problem आ रहा था parents का सर ये तो ठीक है आंके बन करके देखते हैं बच्चे का memory विजुलाइजेशन सभी पावर तो बढ़ रही है मगर मेरा बच्छा बहुत मुबाइल देखता है बहुत गुस्सा करता है यानि सुनता नहीं है स्ट्रेस लेता है तो इसके लिए मैंने बहुत सुन्दर सा एक ट्रेनिंग लिया था एक नॉलिज लिया था एंड़ एल पी आज में आपको यह सिखाने जा रहा हूं यानि मन का बहुत सुन्दर सा साइंस है जिससे बच्चों की कोई भी प्रॉब्लम है जड़ से उसको बाहर ले के आ सकते हैं तो यह प्रॉब्लम में सुलूशन लाया था एक प्रॉब्लम और क्या बच्चों के रिलेटेट वह या फिर आप रानी के लिंग नामी चानते होंगे रीकी यह बहुत ही सुन्दर सा साइंस हैं बच्चों को और पारेंस को साथ में सिकाते हैं जितके बच्चों की आखो की सुरक्षा के लिए बहुत ही फाइद है तो मैं आपको बताओ आँ आज हम तीम प्रोग्रेम इस जीवन का परफस पता है और मैं बताओ जब सुभा उठता हूँ ना मैं एक ही चीज बोलता हूँ बाज बार कि मुझे थर्ड अक्टिवेशन जो है दसलाख बच्चों की सतानी है उनको थर्ड अक्टिवेशन करना है जिससे उनका जीवन हैपी बने उनका जीवन रहे हैं जो भी हम कुछ हम बोलेंगे और जो बी कुछ हम देखेंगे वो हमारी जिंदगी में kाफ़ी लोट के आ जाता है और जरू कहूंगा ये मेरे mission आज जो मैंने बनाया है एक मांकिय़ मैं मेरे clarity मिली है और इसी clarity के माध्यम से एक सिद्दान्त है आकरशन का यानि मन जो भी सोचता है वही हम बन जाते हैं और इसलिए माधेफेंस आज इतने सारे लोग आए हमें बताओ और मेरे mission के लिए यह complete कर रहा है जरू कहूंगा 10 लाग बच्चों मुझे third activation करना है आपको सिखाना है मैं आपको पताओ आपका time important है मुझे पता है आपका समय important है मगर मैं एक चीज़ जरू कहूंगा कि समय की कदर करते हुए आपका time की कदर करते हुए आज कुछ ऐसा ग्यान दूँगा आपको शाय इससे पहले आपने ना कभी जाना होगा ना कभी कभी अनभोलिया होगा क्योंकि मुझे ये पता है third activation के बारे में 98% लोग नहीं जानते ये क्या science है और ये हर बच्चे को सिखाना या parents को समझना बहुत जरूरी है पता है क्यों इस third activation के program से मैंने अपने जीवन को health को अच्छा रखा है इस third activation को मैंने अपने जीवन में अपने career को या फिर अपने financial goal को एच्चू किया है मैंने अपने जीवन को मेरे परिवार को जो हस्ता अखेरता में दिख रहाओ ये सभी चीज़े मैंने आच्चू किया है और सबसे इंपॉर्टे जो ब्लेसिंग्स मुझे मिली है ना आज मैं यही ब्लग सभी को सिखाता हूं यह ब्लेसिंग्स मुझे मूटिवेट करती है आज बढ़ने के लिए जरुक होंगा मैंने अपनी जिंदकी के अंगा सभी जो बढ़लाओ किये है थर्ड अक्टिवेशन स यस मैं देख रहा हूं यहां पर ऐसे भी पैरेंस बैटे जो काफी सीरियसली मेरे बातों को सुन रहे हैं और मेरे मिशन में आपका स्वागत है और जो लोग यहां पर आये ना सच में बोलता हूं आज के समय पर किसी के पास समय नहीं है टाइम नहीं है जो मोबाइल पर आप कुछ नया आज सीखने के लिए तयार है मुझे बहुत खुशी हो रही है आप सभी लोगों का में दिल से शुक्रया करना चाहूंगा मगर एक चीज़ जरू कहूंगा अंत तक जुड़े रही है क्योंकि अंत में मैं आपको कुछ ऐसा बताऊंगा जो आप मुझे है तो एक इक शब्द ध्यान से सुनिएगा यह काफी सिंपल भाशा का यूज करूंगा मगर तोड़ा सा फोकस मेरे पास रखी है अब काम तोड़ा सा साइड में रखे पुरा ध्यान मेरे पास जिंदगी बदल देने वाला एक कंसेप्ट है यह बहुत ही नया और सुन्दर साइंस है इससे साइंटिफिकली देखा जाए तो इसे पीनियल ग्लैंड कहते है ज्यान से सुनिएगा बहुत इंपोर्टेंट है पीनियल ग्लैंड जो हमारी ब्रीन का एक चोटा सा पार्ट है यह देखो यहां पे 6 mm का पार्ट है इसके अंदर दो हार्मोन सिक्रिट होते ह उसको कलपना में कणवर्ट कर देता है और कलपना से हमें चुत्रों इमेजिनेशन दिखाता है यहाने महातमा गांदी तो उनका शेप आ जाता है तो यह जो कलपना है इमाजिनेशन है यह ड्यू टू मेलाटॉनिन है सेराटॉनिन एक हार्मोन है जो हमारे दूनों ब्रेइन को बैलेस रखता है अभी ध्यान से सुनगे है ताफी इंपोर्टेंट है यह पीनियल ग्लैंड से जो हार्मोन सिक्रेट होत है और कोई एक्सिदेंट होता है पटाक सूर जाते हो और घबरा जाते हैं इसे कितने के साथ हुआ है काफी लोगों के साथ हुआ है अज़रों कहोंगा यह जो सपना लाना या फिर यह जो देखना में इमाजिनेशन करते है रात को सपना यह मैलेटॉनिंग की हार्मोन की प करता है और जिन बच्चे को चस्मा है ना स्पेक्स लगे हुए है उनका मेलेटॉरिक हार्मोन है उनका मेलेटॉरिक हार्मोन है वह कम और जहारों ज़रो कहूंगा इसके सिक्रीशन को बढ़ा सकता है मेलेटार्णिंग को हम इंक्रीज करके आखे बन करके देख सकते हैं अभी आखे बन करके देखने का क्या साइंस है सिंपल भाशन में बोलू पर में हम प्रैक्निकल भी करेंगे थोड़ा साइंस क्या है सिंपल है कितने लोगों ने सुना है कि ध्यान में जो भी संत हुए है महापुरुष हो गए या फिर बड़े-बड़े सफल लोगों है उन्होंने मेडिटेशन क्या एक्जांपल बोलू स्वामी वेक अनंद या लौड गुद्धा गौतम बुद्धा इन्होंने अपने मेडिटेशन के अंदर ध्यान के अंदर सत्य को जाना मैं कोन हूँ, कहां से आया हूँ और उस सत्य को जान रहते ध्यान में ऐसे कितने लोगों ने सुनाए हाथ उपर कीजे मेडिटेशन में हम सत्य को जानते हैं मेडिटेशन के अंदर नॉलेज लेते, कितने लोग जानते हैं ज़रू कहूंगा, यही चीज़ है जब हम ध्यान करते हैं जब हमारे दोनों माइंड एक जगा पे आते हैं विचार शुन्य अवस्ता में हम जो भी कलपनाई करते हैं इमैजीन करते हैं वो सत्य होता है और यही सत्य मारे जो संत है उन्होंने देखा और उन्होंने जाना जिससे लौड बुद्दा कहते हैं मैं दूसरा घर नहीं बनाऊंगा मैं सत्य को जान चुका हूँ तो यही चीज मारे डिफेंस हम ध्यान में कलपनाऊ से सत्य देखते हैं मगर यह चीजे पता नहीं थी किसी ने देखा भी नहीं कि जब हम आखे बन करते हैं ध्यान में होते हैं विचार शुन्य होते हैं तब हम आखे बन करके कोई चीज भी देखेंगे ना वो भी दीख सकती है ये कोई सी को पता नहीं था और यही साइंस माड़ेफेंस जापान के अंदर 1998 में एक साइंटिस्क मूटए को सीटिड आ नाम है उनका और उन्होंने डिस्कवरी किया और जब इंडिया में है 2013 में आय लेकिन समझना है हमारा दोनों ब्रेंट है सबकॉइस के पास 90 परसेंट रहे हैर इसके पास इमगाजिनेशन का इसके पास पार क्रेटिव चीज से दांस मूजिक गेम्स या फिर मिमरी का इन सबी जो 90 परसें पावर है इसको बढ़ाने के लिए आपको थर्ड आट को खोलना पड़ेगा या फिर पीनियर ग्लान को अक्टिवेशन करना पड़ेगा साइंस यह कहता है आज जदतर लोग अपने लिफ ब्रिंग का यूज़ करते हैं यानि भार की दुनिया का यूज़ करते हैं यानि हमेशा आखे खोलना लेकिन आखे बन करके भी हमें अपने शक्तियों को जागरत कर सकते हैं, imagination, creativity से या अपने memory से वो हो सकता है by third activation या penile gland activation से, यह subconscious के पास power है, imagination, creativity, 90% power, और हमारे अंदर जो memory पढ़ा है, जो बरसो का है, उसको हम ज्यादा से ज्यादा इस्तमाल करके जीवन में बढ़िया सा life जी सकते, अभी द्याहन से स conscious या subconscious में, conscious यानि जागरत, यानि आखे खुली है, यानि आखे बंद है, तो subconscious है, यानि जब हम नीन लेते हैं, या फिर ध्यान करते हैं, उस समय पे हमारा जो brain है, subconscious में होता है, अई यह जानते हैं, मैं आपको यह क्यों बता रहा हूँ, इसके पीछे क्या राज हैं, यह सो जाते हैं, यानि नीन लेते हैं, उस समय पे conscious mind नहीं कांग करता है, यानि दोनों एक जगा पे नहीं आते हैं, उसको आने के लिए हमें एक चीज सीखना पड़ेगा हो है, state of mind, यान्स इस उनने डीप है, बीटा, अल्फा, ठीटा, डेल्टा, बीटा, अल्फा, डेल्टा डेल्टा, यानि घेरी नीन, यानि डीफ स्लीप, ज्यान से सुनिएगा, बीटा, यानि जागरत अवस्ता, यानि आपके आँके तुली है, उस समय पे आपकी विचार ज्यादा है, यानि फोटीन टूटटी अर्फा, यानि आप सोने के लिए गए, ठीटा, यानि नीन आ ग आ जाता है, उनका मिलन हो जाता है, और ये दोनों, जो ब्रेन एक साथ में आते हैं जो भी कुछ बोलोगे, जो भी कुछ फील करोगे, और जो भी कुछ अनवोलोगे न, वो हमारा सबकॉंशन में माइन में जाके, वो मल्टिप्लिकेशन में रिजल्ट लाके देता है, इसने लोगों के साथ ऐसे हुआ है, और ये वो सपना यादी ने आता है, ऐसे काफी लोग हुआ है, पता है क्यों, क्योंकि हम उस समय पे कॉंशन नहीं है, रात को नीम में हम सब कॉंशन विचार शुन्ने करने पड़ते तब ही जाती नीद आती है, यानि आपको कॉंशन म लोग में बताओ यहां पे, विफोर स्लीप, यानि सोने से पहले पाच मिनिट के लिए, और आफ्टर वेक अप, यानि आप जब उठ जाते हो, उस समय पे पाच मिनिट के लिए, अभी ध्यान से सुनिए, इसे में कहूं, अल्फा अवस्ता, एक ऐसी अवस्ता है, जहां पे जैसे एक्जामपल में बोलू, एक मैजिक है यह, जितने भी सफल लोग हो हैं इस अल्फा को जानते थे, जैसे बिल गेट्स है, या फिर सर्ची देनुकर, बड़े-बड़े सेलिबरेटी को बोलू, मैं महान लोग बताओ, जैसे लौड बुदा, वो इस अल्फा को बारे म करता है, गुसा करता है, मोबाइल करता है, एक NLP का सुन्दर साइंस है, लेकिन यह साइंस सिकाने से पहले, एक मैजिक करेंगे, कितने को मैजिक अच्छा लगता है, हाथ उपर करिएगा, मैजिक बहुत पसंद है, raise your hand, वाउ, काफी लोगों को, यह बच्चों के लिए हो रहेगा, बड़ों के लिए भी रहेगा, लेकिन 100% देना है, जो 100% देगा ना, तो उसको मैं आईसा टेक्निक बताने वाला हूं, जिससे बच्चों की प्रोब्लम खतम हो गए, लेकिन 100% जाए, कितने लोग है, 100% देंगे, आए, से आए, वाउ, काभी लोग है, डेट, दो दोना ऐसे लेके, यहाँ पर स्लिपिंग लाइन है, दोनों को जॉइन, जॉइन, जॉइन करो, ठीक से, मानों की exactly वो जॉइन हो सके, equally जॉइन हो सके, किसले हैं, हम कर रहे हैं, ओके, और हाथ को क्लोज करो ऐसे, क्लोज करो हाथों को, बीच वाले फिंगर को देखो, किसी क लेट वाली बड़ी होगी, किसी के राइट वाली बड़ी होगी, किसी के दोनों सेम भी हो सकते हैं, किसी के दोनों सेम हो सकते हैं, किसी का लेट, किसी का राइट, दोनों सेम भी हो सकते हैं, चलो, ट्राइट, मैं देख रहा हूँ कि काफी बच्चे कर रहे हैं, मम्मी आप भी करो प्लीज आप भी करो बच्चों के साथ क्योंकि जब आप भी करोगे ना तो आपको भी पता चलेगा कि अलफा स्टेट आप माइं कितना जबरदस काम करता है 100 परसेंट प्लीज अभी क्या करना है चेक कि आपने हाथ निकाल दो कितने बच्चे हैं जिनका left hand बढ़ा था हाथ उपर केजै Left hand बढ़ा था याने थोड़ा सा उपर था जब चेक किया तो पड़ा था है कितने दोनों सेंवाले हाथ उपर करो अर्य निकाल कि में बताओ छोटा था उसको सामने लो उसको ऐसे पकड़ो उसको देखो और जो हाथ दोनों सेम थे उनके पास option है कुछसा भी लो यह लो यह फिर यह लो सामने लो मुगर तो उनसा भी आपके पास option है चलो अभी क्या करना है अभी एक magic है सबी करेंगे सबी में कहता हो जो यह magic करेगा ना उसके दिमाग में बैठ जाएगा कि alpha में जो power है ना वो ज्यादा होती है और वो multiplication में result लाके देती है हम यहाँ पे बहुत ही scientific techniques सिक रहा है alpha state of mind ऐसे हाथ लो भी प्लीज यहाथ ऐसे पकड़ो अभी consciously देखो आखे खुल के देखो conscious mind 10% power अभी हाथ की तील्स को देखो हाथो के lines को देखो हाथ के उपर जो भी है सभी को देखो और देखते हुए बोलो जोर से बोलना है मेरा हाथ बड़ा हो गया है मेरा हाथ बड़ा ह में जाएंगे यानि अर्द जागरतमन जब आखे खुल बंद हो जाती है तो हमारा 90% brain काम करता है आखे बन करते हमारे brain के अंदर power है imagination कलपना करो अपनी हाथों की पूरा focus हाथों की उपर यहाँ वहाँ ध्यान में देना है आखे बन करके पूरा focus हाथों की उपर और हाथो की उपर ध्यान देते हुए बोलो emotion के साथ मेरा हाथ बढ़ा हो गया है मेरा हाथ बढ़ा हो गया है my hand is growing up my hand is growing up मेरा हाथ बहुत बढ़ा हो गया है वाव मेरा हाथ बढ़ा हो गया है मेरा हाथ बहुत ही बढ़ा हो गया है वाव आपको emotion के साथ बोलना है और जोर से बोलना ह जो मनी मन बोलेंगे उनका नहीं होगा, वो जोर से बोलो, मेरा हाथ बड़ा हो गया है, मेरा हाथ बड़ा हो गया है, сотी बार, पूरे emotion, emotion हमारी brain की power है, right brain की power, emotion के साथ बोलो, my hand is growing up,American is growing up,my hand is growing up, आखे बन आखे नहीं को लेगा, तीन बार दिल से हिंदी में बोलेंगे, मेरा हाथ बड़ा हो गया है, मेरा हाथ बड़ा हो गया है, मैं हैंड is growing up, मेरा हाथ बड़ा हो चुका है, वाव, बोलो, वाव, very good, हाथ ओपन, ऐसे निकाल दो अभी, निकाल दो, आखे ओपन, चलो, ready यहाँ पे sleeping line, यहाँ पे sleeping line, चिपकाऊ, आद चेक चेक, करो चेक, और जिनका बड़ा हो आया हो एना उन्ने पढ़ना चाह 밑ो, मैं पड़ना चाहोँगा, काफी लोगी जो आ हाई लिखने वाले अभी, जिनका बड़ा हो आए ना उनोंने लिखना है, आई आई, आई, आई पूरी एनर्जी के साथ हाथ उपर करो लाइक दीस जिनके आत बड़े वह उनके आत ऐसे उपर करो और बोलो अपने आपको बोलो वेरी गुड मैं बताओ एक बहुत सुन्दर सा साइस हमने सीखा लेकिन बताओ यह क्यों कि जब हम बोलते हैं और अनवो लेते हैं तो हमारी जिंदगी में मुझे बताना है सभी ने कितने लोगों का यह अनवो जब हम सुबह उठते हैं न कोई गाना सु पुराद खराब हो गई पुरा दिन खराब जाता है ऐसा भी होता है याने मुल्टिप्लिकेशन में रिजल्ट आते हैं इसलिए हमारी पूरवज जानते थे वो कहते थे हमें मम्मी पापा दादा दादी सुबह पे पढ़ाई करो जदा याद रहेगा या फिर सुबह के समा लॉंग टर्म के लिए और जरू कहूंगा जितने भी सफल लोगे न इस अवस्ता को जानते हैं उन्होंने सफलता पाईए मैं भी अपने मिशन को रात को सुबह बोलता हूँ शाम पे सोने से पहले बोलता हूँ अभी मैं आपको एक उमक दूंगा यह उमक सभी ने करना है जहांसे सुनें जितने भी बच्चे हैं जिनका हाथ बड़ा हुआ है और ऐसे भी है जो महान आत्माएं हैं ओके अईसे भी लोगे आपे महान आत्माएं जन्नों ने चे किया हाथ बड़ाच नहीं हुआ हो क्या कर रहते पता हैं और आखे बन नहीं कर रहे थे ऐसे-इस से हाथ नहीं बढ़ा होगा मैंने आपको कहा था कि आप आके बन करो imagine करो और feel करो जहां से सुनो मैं आपको एक चीज बता रहा हूँ जहां से एक ओमक है राग को सोने से पहले बच्चों को क्या करना है यह daily affirmation बोलने है जोसे मेरी समरण wheat बहुत बढ़ रही है दिनबरगी ने I स्क्रीनशोत निचालएma का ईज़ो मभाइल उसकरो आठा आपको एधा नोब्याइं बच्चों के लिए मंपने जैसे एक खिलाडी होता है बूलता है यस यस जब वो यस बोलता है तो पावरथ अगर कुछ नहीं बोलोगे वैसे ही सो जाओगे तो कुछ बढ़लाओं नहीं आएगा यह चेंज मैंने जितने भी पैरेंज को बताया है उनके बच्चों में पांच या छे दिन के अंदर टोटली बढ़लावाता है उनकी मिमरी कॉंसेंट्रेशन लेकिन एक फॉर्मॉला है उसको बोलने का यह बोलते समय आपको अपने राइड ब्रेन का यूज करना है नौट लेफ्ट ब्रेन कैसे बोलना है जैसे दिन बर दिन मेरे इस्मरण शक्ति बढ़ रही है जैसे बोलोगे तभी काम करेगा ऐसे नहीं बोलना है जैसे हाथ में लिया दिन बर दिन में रिस्मारा शक्ती बढ़ रही है दिन बर दिन में रिस्मारा शक्ती बढ़ रही है दिन बर दिन में रिस्मारा शक्ती बढ़ रही है कुछ नहीं बढ़ेगा ऐसा बोलने से कुछ नहीं बढ़ेगा याने आपको emotions का use करना है feel use करना है औ बहुराँ बढंधरी यह नहीं दिन बर दिन में राइ्टिंग बढंधर है दिन बर दिन में राइटिंगे स्ब्री रही है मुच नहीं बढ़ेगा ऐसे रहा हैं नहीं करना है ही, हसती हुए, 100%, 90% pumpingабот, अभी तक आपको 35 को है, कितने minito हुए, 35, कितने lives हुए, 35 लग रहा है आपको 35 से, भैटी हुए, एक जगापे शाधी नहीं लग रहा थैं, क्यूं पता है क्योंकि मैं अपने शब्दों को कम नीचे ऊपर कर रहा मैं आपको यहां पर creative चीज़े कर रहा हूँ ऐसे ऐसे और मैं आपको visual हूँ यानि मैं शब्द बोग रहा हूँ आप मुझे देख रहा हूँ मेरे आंकों में आके डाल के देख रहा हूँ अगर यह ना हुआ होता subconscious का use 90% का use अगर conscious mind का मैंने use किया होता जिसके पास 10% पावर है तो यह workshop कैसे होता पता है सबी लोगों का स्वागत है आज हम third activation सीखने वाले हैं यह बहुत ही जबर्दस टेखनीक है जिससे आपकी बच्चे का memory बड़ेगा concentration बड़ेगा इतना ही नहीं आपकी बच्चे का जो आज के समय पे बहुत important है और हर किसे में चाहिए वो है confidence आपकी बच्चे का confidence इतना बड़ेगा कि आप सोच नहीं सकते बेटा पहला तेरा confidence बड़ा तेरे अंदर confidence ही नहीं है यानि यह में हाथ है इसे कर रहा हूँ या फ यह है मेरे जीवन में हरी समय पे मैं financially free हो चुक है हर समय पे पैसा आ रहा है यहां फिर मेरे relation बहुत ही अच्छे हो रहे है हमेशा मैं खुश रहता हूँ या रहती हो जो भी है तो मैं आपको बताओं ऐसे बोलोगे रात को सोने से पहले उठने के बाद आपकी जिंदगी के और गिफ्ट देना चाहता हूँ आपको एक activity करना है सभी के लिए एक चीज आपको यहां पर करनी है वो क्या है आपको अभी काम करना है एक गिफ्ट दे रहा हूँ इसके reference में बहुत ही सुन्दर सा meditation देना चाहूँगा कितने लोग यह जो affirmation है न पॉजिटिव यह रिडि काफी लोग चाहेंगे न कि यह सभी जो चीजें हमने एक audio बनाया है और यह कैसे बोलना है क्यों बोलना है इसके बीचे का बहुत बड़ा science बताया है आपको यह काम करना है अभी हमारी YouTube चैनल पे जाना है चलो चलो मोबाइल खुलो मेरे पास देपो मोबाइल जाओ मोबाइल पे टालो योगिश दही हंडे योगिश दही हंडे याद रहेगा दही अंडे तो के टाइप करो योगिश दही डिये एचाए अभी क्या अभी करो, सभी हो मैं क्या अभी है मैं आपको एक छुन्दर सा मेडिटेशन दे रहा हूँ योगेश दही हंटे, टाइप किया, वेरी गुड आगी लिखो, वाटर डव्ल्यू ए टी ए आर वाटर, टाइप करो, मेमरी सभी ने करना है, यो बहुत ही सुन्दर सा में चीज दे रहा हूँ आपके लिए और आपके बच्चे के लिए इतना जबरतस्ते, आप मुझे दिल से कहोगे सर्फ क्या चीज दिया आपने मुझे और हमने अपने जीवन में यो बहुत ही बड़े साइंस को समझा, और यह काफी इंटरस्टिंग है, सर्च करो इधे, इधर और कितने लोगों को ऐसा एक वीडियो दिख रहा है, ऐसा एक वीडियो यह देखो, वाटर मेमरी, खबरदार वीडियो देखो, ऐसा वीडियो किसको दिख रहा है, हाथ उपर करो वोके, वेरी गुड़ा, इसको क्या करो ओपन करो ओके, और इसको सब्सक्राइब कर दो, यहाँ पर बटन है हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो, ओके, मैं आपको बताओ क्यों करना है, क्योंकि मैं आपको कई चीज़े बताने वाला हूँ, क्योंकि आपके बच्चों की मेमरी के लिए, कॉंसेंट्रेशन के लिए, बच्चों के प्रॉब्लेम्स के लिए हमने चार सो से भी तादा वीडियो डाले है मैं बताओंगा, लेकिन ये वीडियो प्लीज, प्लीज, प्लीज अपने बच्चों को और आपको दिखना है, और इमें बताओ, दिल से बता रहा हूँ, जो इस वीडियो को देखेगा ना, वो कभी नकारात्मक नहीं सोचेगा, जो इस वीडियो को देखेगा ना, और इसमें टेकनिक सिखा है, मैंने बहुत ही सुंदारे वाटर का, पानी का, ये वीडियो जरुद दिखाएए बच्चों को, और आपके बच्चे, मैं कहूंगा, चारिया पास दिन बहुत हो गए, वो इसनके अंदर बहुत सारा चेंज आएगा, चैनल को सस्क्राइब करो, और बेल बटन को भी दबाओ, बेल बटन को, और यहाँ पी लिखो, वी हाँ सस्क्राइब चैनल, किसने चैनल सस्क्राइब किया, पढ़ना चाहूँगा कितने लोग जन्हों को चैनल को सिस्क्राइब किया है यह उनका नाम लेना चाहूँगा कि अब आपको यह चैनल के उपर मेमरी के उपर या फिर माइंड पावर के उपर या थर्ड एक्टिविशन को पर काफी सारे वीडियोज मिलेंगे एक बार जरू विजिटीज हमरे यूट्यूब पे और आपको वहां पे काफी सारा नॉलेच पढ़ा है यानि हमने पिछले सा सालों से इसके उपर काफी रिसर्च करके वीडियोज डाले हैं करेगा फाइनेंशल या फिर हैल के लिए या फिर मनी के लिए बच्चों की ग्रोट के लिए हर इक एरियास में हमने कवर किया और मैं आपको बताओं यह जो अलफा स्टेट है जो बहुत सुन्दर है या फिर उसके अंदर एक बहुत एक बड़ी शक्ति मिलती है और वो शक्ति हमारी पीनियल ग्लाइन को एक्टिवेट करती है ध्यान मेडिटेशन में हम ज्यादा समय के लिए अलफा में होते हैं मेडिटेशन में हमारी दोनों माइंड एक जगा पे आते हैं conscious and subconscious और इसे कहते हैं state of अभी ध्यान से सुनिएगा अभी practical है इसके बाद अभी यह जो meditation है इसकी हम time को जो है बढ़ाने वाले हैं अलफा state को बढ़ाने वाले हैं जा पे दोनों माइंड एक जगा पे आते हैं इस अवस्ता में हमें एक उर्जा मिलती है एक शक्ति मिलती है और यह शक्ति क्या करती है cosmic energy एक ऐसी उर्जा है जो brain के जो pineal gland है उसके अंदर जाके जो हार्मोन है melatonin उसको बढ़ाती है और वह बढ़ाने के बाद हमारी कलपा नशक्ति increase होती है यह simple सा science है क्योंकि बहुत ही जबरदस्त है अभी ध्यान से सुनिए सभी नकारत्मक चीजों का हमने निकाला through that alpha state अभी कुछ डालेंगे भी बच्चों के अंदर ऐसा कुछ डालेंगे जो बहुत ही जबरदस और आपके बच्चों का पुरा life set कर देगा अभी मैं बताओ cosmic energy को हम यहाँ पे deeply understand करेंगे यह ऐसा science है जो मैंने 25 साल की उम्र में सीखा था और मैं बताओ यह सीखने के बाद पुरी जो दुनिया है एक energy से चल रही है जैसे एक scientist से पूचो कि दुनिया किसने वनाई वो और कहेगा energy से पूचोगे ना यह दुनिया वकोड़ानने वननने बहानी है अभी उसे बगवान उसे आप energy बूंझ भी बोलो लेकिन कोई तो भी है जो इस दुनिया को चला रहा यानि प्रुत्वी की ऊपर एर्थ की ऊपर जो भी कारे हो रहे हैं पेड़ पोदे बनना कीड़े मोकोडे बनना यह सबी जो चला रहा है वो है कौस्मिक एनर्जी और यह एनर्जी हमें चाहिए होती है डेली रूटिंग में काम करने के लिए लेकिन यह एनर्जी आती कहां प जब हम सो जाते हैं नींद में विचार शुन्य में तब यह एनर्जी आती है नींद में मिलती है ज्यान से सुने रहां नीन में कितने लोगों ने यह सुना है लॉड वुद्धा ने छे साल ध्यान किया था मेडिटेशन छे साल एट एज ऑफ 30 वह बैठे 35 के अंदर उन्हो में कुछ खाया नहीं था और पानी भी नहीं पिया था छे साल तक ध्यान किया था उनका बोड़ी कैसे चल रहा था बड़े इस कॉस्मिक एनर्जी मिली ना हमारी सबी ठकावट या इनर्जी इतनी बढ़ती है बहुत बढ़ती है और मैं बटाओ यह इनर्जी हमीं मिलती है 10% कितना परसेंट 10 एक नॉर्मल इंसान इस एनर्जी को बस 10 प्रतिशत पाता है और वो कहां पर पाता है पता है नींद में सोते समय और यह 10 प्रतिशत क्यों है कितने लोगों ने ऐसा कुछ आनवो लिया है अपनी जीवन में आपका सिर में घर्द है सिर बहुत दुख रहा है गोली नहीं है पेन किलर खाने की और आप सो गए सुपह उठे तो पेन था सिर था घायब है कितने लोगों का आनवो है कितने लोगों का है या फिर ऐसा भी आनवो हो रहा होगा आपके हाथ दुख रहे हैं पेर दुख रहे हैं पुरे ठक गए हो और कह रहे हो मैं अभी नहीं उठ सकता बहुत ठक गया हो और जब आप सो जाते हो ना सुबह उठते हो वो जो ठका हो टे ना 80% गायब हो जाती है इसे कितने के साथ हुआ है यानि नीद अगर आप एक दीन नहीं लोगे दो दीन नहीं लोगे तीन नहीं लोगे तो आपका सर भारी हो जाता है सीर में दुखता शुरू होता है डाजेस्टियों सिस्टिम खराब हो जाता है यानि नीद यानि हमें एक इनर्जी मिलती है नी चीज़े खराब गर दिती है अब इवे बताओ ये नर्जी हमें चाहिए लेकिन हमें जो नींद में मिलती है वो 10% है इसलिए हमारी जो कारिये है यानि पढ़ाई हो या फिर concentration वो कम है लेकिन इसको हम ज़्यादा ले सकते हैं कैसे एक चीज है एक टेक्निक है ध्यान से सुनिए बहुत सुन्दर से टेक्निक है आपके लिए और वज्चों के लिए वो है मारी डिफेंस इस टेक्निक का यूज करके हम इस एनर्जी को ज़्यादा लेंगे वो है meditation क्या है ध्यान के अंदर ये कोस्मिक एनर्जी को ज़्यादा रिस्यू करेंगे कैसे करेंगे ध्यान से सुनिए हाथों को क्रॉस करना है पेरों को क्रॉस करना है आखे बन जब ये तीनों दर्वाजे को बन करोगे आखे हाथ और पेर तो एक एनर्जी का circuit बनेगा इक circle में आपके surrounding इनर्जी गुमेगी बहार नहीं जाएगी जब आप ध्यान करोगे ना एक प्रॉब्लम है जो सताएगी वह क्या है विचार यह जो गोले विचारों के वह आपको meditation नहीं करने देंगे मगर एक चीज बदू वह है इन विचारों को बचने के लिए आपको breathing प्रोसेस को ध्यान देना पड़ेगा जो हमें सभी जानते हैं मगर एक स्टेप आगे लेके जाओंगा हमारी जो सासे ना उसको imagine करो यह किसी ने नहीं सिखाया होगा उसको blue color का देखो और वो दिख भी जाती है नीले color की सासे को count करो 15 सासों बहुत हो गए बाद में देखोगे 15 सासों के बाद आपकी जो breathing है न वो style बदल जाएगी चोटी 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 और भी चोटी हो जाएगी और दोनों आखों के बीच में एक प्रकाश का रूप लेगी यानि इस अवस्ता में ऐसा फिल होगा सासे बंद है विचार शुन है बहार का आवाज भी नहीं आ रहा है बोडी का weight zero हो चुका है ऐसा कुछ feel होगा और इस अवस्ता में आसमान से जब imagine करोगे कि blue color की light हमारे शेरी में जा रही है बोडी में जा रही है और हमारी अंदर जा रही है ऐसा अनवो है यह जिसमें को पर्म आनंद और काफी कम लोग इस अवस्ता तक पहुशते भी है इस अवस्ता में जो energy हमें मिलती है वो high होती है higher energy का आनवो या बेटे बेटे हम पाल लेते हैं और मैं बताओ जिन्होंने आन बोलिया न हो कभी ध्यान छोड नहीं सकते हैं यह जो energy है न हमारे एक अलग श हमारी शेरी के अंदर 72,000 नाडिया है अभी ध्यान से सुने हो यह नाडि का क्या काम है और यह क्यू है हमारी शेरी के अंदर नाडिया होती है एक नाडि दूसरे नाडि के उपर आती है कुछ इस तरह से वहाँ पी चक्रा फॉर्म होते हैं तो हमारी शेरी के अंदर 112 चक्र पर हमारे जो स्पाइन है उसके अंदर साथ चक्रा जादा नाड़ी इंटरसेक हो गई है जादा नाड़ी वहाँ पे हैं और बेदाओ यह नाड़ी जो है हमारा शरी उसके अंदर इनर्जी हमारी पूरे शरी के अंदर फैलती है एक इंपोर्टेंट चीज में क्यों सिखा रह है नी चोड़े क्या है पता है हम जब ध्यान करते हैं मेडिटेशन करते हैं और बैठते हैं इनर्जी उपर से आ रही है लेकिन बौडी में नहीं जा रही है क्यों पता है बीच में विचार है और यह विचार जितने जादा है ना उतना इनर्जी का फ्लो कम हो जाता है यान चल के बड़ी-बड़ी विमारिया लाते हैं जिसे आखों में तकलीफ है के लाल कलर का पैच है कानों में प्रॉब्लेम है या फिर मिमरी मैं vegan काम है स्टमक में इंसुलिन की कम्य है जा या फिर किड्नी फेलियर है या फिर अलग-अलग बीमारी बताओ आपको एक बहुत-बड़ा साइंस में बहुत-बड़ा सब्सक्राइब जब मैंने ये थड़ाए के बारे में या फिर रेकी जैसे साइंस में कि सभी इतना नॉलिज लिया था ना और बाद में मैंने अनवो लिया है दीखी है कि विचार होने से जो इनर्जी का फ्लोई हो कम होता है लेकिन विचार शुने ना वो इनर्जी इतनी हमें एक higher energy का अनवा आता हैं जिसे हम कोई बिमारी भी ना उससे बहार आ सकते हैं अभी ध्यान से सुनिए बच्चों के लिए और मम्मी पापा के 120 ताल था 130 साल के वो जीते थैं मगर आज के समय पर लोग 80 साल 60 साल 50 साल में मर जाते अब मुझे बताओ जिसके जीवन में जितना ज्यदा जितना ज्यादा इंजाइटी हाई टेंशन है उसको उतनी ज्याद बीमारी आगा फूर्ड c सभी भीमारी कहां से आती है माइंड से साइकलोजी से और यह विचार आज बड़े है क्योंफ पता दो चीजह से पहला है ने आज काफी सारे टेकन लोगी का मन का लोड़ कम हुआ है लेकिन मन का लोड़ बहुत बड़ा है यानि टेकनולोजी उख चीजह और किसी ने नहीं सिखाया है और जरू कहूंगा आपके बच्चे हैं आज के समय पे वो एक चीज बहुत देख रहे हैं वो क्या है पता है यह वाला यह यह बड़ी चीज है क्या होता है जब बच्चे मोबाइल क्या करता है इसमें से निकलने वाले इर्ट्र मैंनेटिक वेव आपके जो कॉस्मिक एनर्जी नो पूरा खीच लेता है और वो खीचने के बाद बच्चों का माइंड वो स्टेबल नहीं है आज बच्चों का दिम बच्चों के लिए लेकिन आभी क्या है मैं आपको यह भी बताऊंगा यूज करना लिमिडेट ज़रूई है मगर ऐसी भी चीज़ है जैसे आप मुझे देख रहे हो हमें जो भी चेंज है याने जो मैं कहूँ कि आने वाली जो टेक्नोलोजी है उसको हम सविकार करते हैं क्योंकि वो चीज़ों हमें फायदा भी देती है मगर उसे हम छुटकारा भी ने पास सकते क्योंकि अभी वो जरूरी वी जैसे आप मुझे देख रहे हो तो एक जरूरी है मगर एक चीज आपको implement करनी है आज से वो क्या पता है आज से आपके बच्चों के लिए आपको एक चीज बहुत ज्यादा implement करनी है ड्यान करना है और पेट में जा रही है तो पूरा शेरीर को देखना है कि ब्ल्यू कलर का होते जा रहा है यहनी जो बीमारिया ना वो उसको खतम कर देता है आपके अंदर जो नाड़ी के अंदर जो एनर्जी ना जो कमी है उसको खतम कर देता है और मैं बताओ यह अनर्जी जब जितना लोगे यह ब्लेसिंग्स यह दूआ जितना लोगे उतनेही ज्यादा आप पॉर्फ लोगे तो कितने लोग आज मुझे वाधा करते प्रॉमिस कर को इनरजी को देखना चाते हैं और आपनी chce खूझ के लोग इस स्कॉस्मिक एनरजी को देहना चाहते हैं और अनवो लेना चाहते हैं कितने लोगें जिस को देखना चाहेंगे। औwiąबो लेना चाहेंगे। पर मैं बता दूँ यहां पर काफी लोगी जो रोजाना meditation करने वाले हैं मगर मैं आपको सच में बता दूँ जिस इंसान ने cosmic energy देखा न जिस इंसान ने cosmic energy का अनवो लिया न वो कभी ध्यान नहीं छोड़ सकता जैसे हमारे जो course है 30 दिनों का हम बच्चों को कहते हैं बेटा ए करना है यानि कुछ ऐसा अनवो हम पाते हैं जरू कहूंगा आपके बच्चों को और आपके लिए 20 मिनित का ध्यान कंपल सरी करना तो उसके लिए आखों पे रुमाल यहां पट्टी बांदो आखों पे रुमाल पट्टी बांदने का साइंस क्या है मैं बता दू आपको जो मेलेटोनिन हार्मोन है ना उसके अंदर जो पावर है यानि विज्वालाइजेशन की उसके हार्मोन को सिक्रीट करता यानि बढ़ाता है आखों पे रुमाल नहीं है जब उजाला होगा रोशनी आएगी तो जो सिक्रीशन है वो कम करेगा और जो रियल अनवो है वो नह अदि लोग पत्टी बान देंगे हैं थीक है बच्चे भी बाइंदो अबूपर पत्टी बान देंगे वीडियोस को अंड रखो जो अनवों लेंगे ना बहुत ही सिंदा विवो नाइंटीं स्फटीवन बेटा पट्टी बान डवांदो फ्लीस मैं चाहूंगा कि जो अनव अपने इसको कोई चार्ज नहीं दिया है लेकिन आपको बुलाने के लिए मेरे काफी पैसे कर्च हुए है मैं आपको बोलो यह प्रोग्राम कंड़क करने के बाद मैं चाहूंगा कि आपकी जिन्देख्री में बढ़लाओ आए चेंज आए और कोई इंसान सच में बढ़लाओ चाहता है ना उसने बस action लेनी है action क्या लिनी है जो चीजे आपकी जीवन में फाइदा देगी उसके उपर action लिनी है याने meditation करने के बाद जो energy का आणवो आएगा इतना beautiful होगा ऐसा लगेगा कि हम बाहर ही ना आए मगर वह आणवो कब आएगा action लेनी के बाद पट्टी बा जिसने इसको देखा अनवो लिया तो अभी meditation नहीं चोड़ सकता और पता है कि जो ध्यान इना थड़ाएका है तीसरी आखा है तो ज़रूर बांद तो कि हम इससे थड़ा एक्टिबिशन खोलने वाले हैं आखे बन सभी parents बच्चे आखे बन करेंगे पूरा ध्यान अपने सासों के उपर लेके जाएंगे आप देख सकते हैं आपकी सासे आपका मन connected है जैसे जैसे आप अपने सासों को देखोगे वेसे ही आप गेरी अवस्ता में एक समाधी के अवस्ता में पहुचोगे जहां पे आपकी विचार शुण्ने होंगे मैं एक से पाच काउंट को रूँगा पाच में आपकी विचार शुण्ने हो जाएंगे मैं फिर से कहूँ ये meditation काफी deep होने वाला है मैं भी आपके साथ कर रहा हूँ तो आपको पूरा concentration के साथ करना है क्योंकि ये मोका हमें मिला है अग्या चक्र को देखने का मैं हमेशा कहता हूँ कि आप अपना 100% दीजे कोई भी काम में आपको सफलता जरूर मिलेगी पूरा ध्यान सासों के उपर देखिए आपके नीले कलर की सास अंदर जा रही है और बाहरा रही है चुँ पूरा ध्यान सासों के उपर देखिए विजुलाइज कीजे कलपना कीजे आपके नीले कलर की सास अंदर जा रही है और बाहरा रही है त्री, फूर, आपके विचार कम हो रहे हैं, सासों की तियुरता, स्पीड कम हो रही है, आपका सास, आपका मन कनेट हो गया है, जैसे-जैसे सासों की स्पीड कम हो रही है, विचार भी कम हो रहे है, and five, आप देख सकते हैं, आपके सासे बहुत ही कम है, और आप अपना ध्यान जो है, दोनों आउकों के बीच में लेकर चाहिए, जहां पर हम गन लगाते हैं, टीका लगाते हैं, बिंदी लगाते हैं, तो अपने दोनों आखों के बीच में सेंटर आपका जो आइब्रोज हैं वहाँ पे ध्यान दीजिए और वहाँ पे दीखिए एक किचाओ एक सेंजिशन एक दबाओ ऐसा महसूस कीजे दोन आखों के बीच में जो भी फील हो रहा है उसे बस महसूस कीजे और देख सकते हैं वहाँ पे अग्या चक्र अग्या चक्र तीन बार मेरे साथ बोलना है अब चाहो तो जो और से भी बोल सकते हो अग्या चक्र अग्या चक्र अग्या चक्र दोन आखों के बीच में देख सकते हैं एक सरकल एक शेप आपको दिख रहा है सरकल जो अग्या चक्र का है उसके अंदर ओम लिखा हुआ है और वो अग्या चक्र गूम रहा है आप अगर देख सकते हो तो अच्छी बात है नहीं देख सकते तो आप कलपना भी कर सकते हो हमारा subconscious mind, अंतर मन उसके पास power है कलपना शक्ति की दीखिए कि इस तरह से आपका अग्या चक्र घूम रहा है चेहरे के उपर smile रखिए चेहरा हस्ता हुआ आपका, आपके अंदर emotions आपके happy वाले होने चाहिए तब जाके आपको visualization बढ़िया हो जाएगे, आप experience करोगे उस energy का जो आपके अंदर आने वाली है आप देख सकते हैं किसी किसी को ये चक्र नीले कलर का, किसी किसी को ये चक्र घूमता हुआ, किसी किसी को ये चक्र जोत की सुरूप में दिख रहा है पूरा ध्यान दोन आखों के बीच में रखिये चहां पे हम गल लगाते हैं टीका लगाते हैं आप देख सकते हैं आसमान से एक नीले कलर का प्रकाश, ब्लू कलर की लाइट आसमान से आ रही हैं और वो लाइट आपके दोन आखों के बीच में धड़ाई या आपके सिर के उपर क्राउन चक्रा है आपके सिर से वो पूरी शरीर में जा रही है आपका चहरा स्माइल रहना चाहिए आप देख सकते हैं वो पूरी इनरजी आपके पूरी शरीर में रग रग में जा रही है कन-कन में जा रही है और आप देख सकते हैं आपका नाड़ी का बना हुआ शरीर इत्रिक बोडी आपका नाडी से बना हुआ शरीर जिसके अंदर ये इनरजी पहुच रही है आप महसुस कीजिए आपके सिर से वो पूरे शरीर में जा रही है तो आप देख सकते हैं आपके सिर में आपके गले में आपके पेट में आपके शुल्डर में जहाँ जहाँ पेन ह हो सकता है कोई पेन, कोई दर्द जो काफी दिनों से है तो वहाँ पे लाल कलर का पैच लाल कलर का धबा आप विजुलाइस कीजिए या देख सकते हैं लाल कलर का पेन उसमें वो एनरजी उसमें वो कास्मिक लाइट जा रही है और वो लाइट उस पेन को जो है उस लाल रंग को ब्लू बना रही है वाव महसूस कीजे आपके शरीर में जहां पे पेन है वहाँ पे आपका ध्यान लेके चाहिए वहाँ पे आपको लाल करर का बैच दिखाई देगा और वहाँ पे आप देख सकते हैं कि वह नीले कलर का जो प्रकाश है एक चमक है वह और रहा है लाल से नीले कलर का प्रकाश में वह कनोट हो रहा है वाव चेहरे के उपर एक बड़ी स्माइल लेके आईए और आप देख सकते हैं पूरा शरीर इनर्जी से बरा हुआ है पूरा शरीर ब्लू लाइट से बरा हुआ है और आप देख सकते हैं ये वुर्जा आपके शरीर में जब आ रही है कितना अच्छा मैसुस होता है फील करिए और आप देख सकते हैं वो इनर्जी का जो फ्लो है वो बढ़ रहा है जैसे जैसे आप मेडिटेशन कर रहे हो वैसे वैसे वो एनर्जी आ रही है और आपका शरीर एनर्जी से बरा हुआ है पॉजिटिव और जासे बरा हुआ है चेहरे के उपर बड़ी स्माइल रखते हुए दोनों हाथ रफ कीजे मैं चाहूँगा कि आपके दोनों हाथ रफ कीजे आपके दोनों हाथ जोर से रफ करने है वैरी गूट वैरी नाइस और आपके दोनों हाथ आसमान में लेके जाए मतलब आपके जो हातों के तलवे हैं आसमान की तरफ रखिए और आप देख सकते हैं दोनों हाथ अलग-अलग separate कीजे, आपको दोनों हाथों को अलग-अलग करना है, separate करना है, और आपके दोनों हाथ आसमान की तरफ रखिए, और आप देख सकते हैं, आसमान से वो नीले कलर का प्रकाश, आपके हाथों के अंदर, एक दोनों हाथों के center से वो गुजर रहा है, तो जब वो गुजर रहा है तो आप फील कीजे, मैसूस कीजे कि दुना हातों के सेंटर में एक एक चक्र है, एक एक चक्र घूम रहे है तीजी से एक एक चक्र बहुती तीजी से घूम रहे है और वो एनर्जी वो ब्लू लाइट एक एनर्जी का अनवो वो पुश कर रही है आपको धक्का दे रही है और आप महसूस किजिए कितना अच्छा लगता है वाउ कितना अच्छा ये वाउ और आप देख सकते हैं आपका शरीर पूरी तरह से चमक रहा है आपके शरीर से नीले कलर के प्रकाश पूरे बोडी में चमक रहा है आपका जो ओरा है आबा है वो पूरी तरह से पॉजिटिव हो गया है तीन बार मेरे साथ कहिना है इस एनर्जी को थैंक यू एनर्जी थैंक यू एनर्जी थैंक यू एनर्जी थैंक यू एनर्जी दोन आखों के बीच में ध्यान लेके जाएए आपके थरड़ा एक को देखिए अग्या चक्रक को देखिए और उससे भी बोलिए थैंक यू थैं सोस हो रहा है आपका पूरा शरीर शक्ति शाली हो गया है आपका मन पूरी तरह से शान्त हो गया है बच्चे हैं तो मेरे साथ कहिए मेरी स्मरन शक्ति बहुत बढ़ गई है मेरे स्मरन शक्ति बहुत बढ़ गई है बच्चे यह भी कहेंगे मुझे पढ़ाय करना बहुत ही अच्छा लगता है स्माइल के साथ बोलना है चेज़े के उपर बड़ी स्माइल मेरी स्मरन शक्ती इतनी बड़ी है कि मैं जो कुछ बढ़ता हूँ मुझे तुरंत याद हो जाता है मेरी राइटिंग की स्पीड रीडिंग की स्पीड बहुत बढ़ गई है जो बड़े है पैरेंट्स है उन्होंने बूलना है मेरा शरी तंदुरुस्त है मेरा मन शान्त है आप देख सकते हैं आपका शरी पूरा नीले कलर का दिक्रा है इस आग्या चक्रों को इस एनर्जी को इस कुदरत को नेजर को अब जीस भगवान को भी मानते हैं उन्हें याद कीजिए उनको अपने आखों के सामने लेके आईए वो चाहू राम हो सकते हैं कुरुष्ण हो सकते हैं भगवान बुद्ध हो सकते हैं महावीर हो सकते हैं मुहमत पैगंबर हो सकते हैं उनको याद कीजिए उस दुआ को उस एनर्जी को महसूस कीजिए एक हायर एनर्जी के साथ कनेक्ट हो जाएए स्माइल के साथ उन्हें धन्यवाद दीजिए थैंक यू बूलिए थैंक यू थैंक यू थैंक यू यही ऐसास रोजाना हम लेंगे रोज मेडिटेशन करेंगे और रोज मेडिटेशन से आप देखेंगे कि अपने आपको कितने बदल रहे हैं यह मौका जो आज हमने पाया है जो भी सफल इंसान है वो रोज प्रैत्न करते हैं तभी जाके वो सफल होते हैं यही चीज नीचा कुदरत चेक करती है बगवान चेक करते हैं कि हम रोजाना ऐसी कौन सी चीज है जिससे हम रेगुलेरिटी के साथ करते हैं तो वो नतीजे भी हमें दिखाए देते हैं अपने बच्चों को मम्मी पापा सभी परिवार ये ध्यान का अनबो लेंगे हम पुरा परिवार एक साथ बैठेंगे आज यही प्रण लेंगे उस भगवान को उस इनर्जी को कहेंगे कि हम रोज आपको मिलेंगे आपको रोज याद करेंगे आप देखेंगे कि आपका पुरा जीवन बदल जाएगा आप देखोगे कि आपकी सकारात्मक उरजाओ से आपकी जीवन में सकारात्मक नतीजे मिलेंगे सकारात्मक दोस्त बनेंगे और आप खुद सकारात्मक हो जाओगी जो भी इस इनर्जी को पाए है उन्होंने महानकारिय किये है ऐसे ही महानकारिय सभी के हो, यही हम दुआ करें, सभी का मंगल हो, सब स्वस्त मुक्त हो, सब का मंगल हो, तैंक यू, तैंक यू, इस इनर्जी को जितने आप दिल से थैंक यू कहोगे, वो और आएगी, और आएगी, और आएगी, पूरा शरी आपका नीले कलर का बन गया है, अग्या चक्र, आप देख सकते हैं, आपके सातों चक्र का दर्शन भी आपको आज होगा, कहो रहा है, आपके सात चक्र, सिर के उपर सहस्रार चक्र, लोटस जैसा आपको दिखता होगा, दोनाखों के बीच में थड़ाई चक्र, आपके थ्रोट चक्र को दीखिए, कितना खुबसूरत है, गले के ऊपर, ग्री औराइन कलर का हाठ चक्र, देखिए, कितना खुबसूरत है, आपके पेट की उपर है मनिपूर चक्र, आपके पेट की नीच है स्वादिस्टान चक्र, आपके मनके के लास्ट एंड में दीखिए, मुलाधार चक्र, ऐसातों के सात चक्र का अणवोपी आप ले सकते हैं श्लोली श्लोली इस प्रोसेस से भाहर आएंगे आपको आलने बाहरेने के बाद बहुत अच्छा मेसूस होगा बहुत ही अच्छा फील होगा make से लेकर पाच काउंट करूंगा पास से आप बहार आओगे बी रेडी वान स्लोली स्लोली बाहराना है टू त्री फोर स्लोली स्लोली बाहरा रहे एंड फाइड दोना तरफ कीजे आपके आँकों के उपर लेके जाए और जो आग्या चक्र है उसके अंदर पेटल से फूल है वो उसके खुश्बू को महसूस कीजे उस खुश्बू को लीजिए आपको एक स्मेल आएगी स्लोली स्लोली आखे उपन कीजिए स्लोली स्लोली उपन यो आइस वाव मैं चाहूंगा कि स्लोली स्लोली आखे उपन करो आइंड आपको बताना है मुझे हाव यह फिलिंग ना कैसे लगा आपको इसको बहुत ही फ्रेश विल वहाद उपर करो ऐसे लगा कि बैटरी को पुरा रिचार्ज कर दिया ग्रेट इतने ऐसे लोग है या बड़े भ दर्द होगा आप में अभी वो दर्द गाए वे कितने हैं ऐसे वो दर्द या फिर वो कई पेंट था होगा है अपकी अंदर जो भी प्रॉब्लम से नकारात्मा वो ठीक हो जाएंगे और मैं बताओ कितने मम्मी पापा बच्चों के साथ बैटे हैं हाद उपर करिए मम्मी पापा बच्चों के साथ बैटे हैं कितने पैरेंट चाहते कि बच्चया मोबाइल छोड़े हाथ उपर करो मोबाइल छोड़े मैं बताओ आपको एक सिक्रेट बहुत ही सुन्दर सा वो क्या है अभी बच्चों के हाथ में मोबाइल दो मोबाइल दो ऐसे हाथ में मोबाइल शुन्य है और जब शुन्य विचार है ना जिसे मैं कहूँ अलफा स्टेट आप माइंड उनकी जो क्लियारीटी है इमार्जिनेशन बहुत अच्छी थी अभी क्या करना है बच्चो आखे बन करो मोबाइल को हाई से हाथ में लो और आप मुझे बताओ बच्चो मोबाइल और हाथ के बीच में आपको क्या देख रहा है आपका पूरा द्यान मोबाइल और हाथ के उपर रखो आपने जो हाथ में मोबाइल पकड़ा हुआ है उसके उपर रखो और देखो आपकी जो हाथों की जो एनर्जी है ना ब्ल्यू कलर की जो आपने देखा जो अभी कलेड किया हो मोबाइल देखो कीच रहा है क्या वो पूरा जो इनर्जी ना वो पूरे मोबाइल के अंदर जा रही है और आपके हाथ में दर्द हो रहा है आप उस दर्द को फील करो देखो हाथ ऐसा पेन कर रहा है दर्द हो रहा है किन बच्चों का हाथ दर्द हो हाथ उपर करो बहुत पेन हो रहा है और किन बच्चों को ऐसा दिख रहा है कि जो मोबाइल है उसको इनर्जी ले रहा है और जो शक्ति है जो नीम में मिलती है वो पूरी की फीच ले रहा है जरुक होंगा छोड़ना है मोबाइल आश आपको बदाऊंगा बच्चों का कैसे मोबाइल चोड़ता है वेकिन उससे पहले यह जो अपनी लिया जो अन्हों में चाहता हो कि रोज लेना है तो कितने लोग आज मुझे प्रॉमिस करेंगे कि 20th का ऐसा रोज आना आनवो 20 मिनिट का very good very nice काफी लोग है और मम्मी पापा बच्चों को कहो बेटा मेडिटेशन करो ऐसा मत बोलो आप खुद करो क्योंकि आपकी भी हेल्ट अच्ची होने चाहिए आप भी फीट होने चाहिए तो मम्मी पापा ये मत कहो बेटा मेडिटेशन कर वो नहीं करेंगे आप खुद करो वो बाजन में बेटेंगे जैसे मेरी बेटी है देवाँश ही है उसका ना 5 साल की है मैं मेडिटेशन करने के बेट बैटा हो वो बाजन में बैट जाती है यानि बच्चों को जो बोलोगे बच्चे नहीं करेंगे, आप खुद करो, बच्चे बरबर करेंगे तो इसी के reference में आपको एक वीडियो दिखा रहा हूँ ध्यान से देखिए थड़ा एक खोलने के बाद आप क्या क्या कर सकते हो दिव्य चक्षु हमारी आत्मा का बहुत ही शक्तिशाली मात्यम है ये परलोग की वास्तिविक्ता देखने, महसूस करने और सुनने का बहुत ही शक्तिशाली साधन है ज्यादा से ज्यादा ध्यान करने से ज्यादा शक्ति बहने लगती है जागा शक्ती दिव्य चक्षु को गतिशील करती है ध्यान करने के लिए ये अनुखा अनुभव है दिव्य चक्षु जब गतिशील होने लगता है तब हमारे मस्तिश्क यानि माथे पर खिचाव और खुजली होने लगती है जब हम जादा ध्यान करते हैं तो हमारे प्राण में शरीर को काफी दिव्य शक्ती मिल जाती है जिससे हमारे दिव्य चक्षु की सिध्धी हो जाती है जब आप एनर्जी सर्किट में डालते हो पस्मिक एनर्जी जब आपकी थर्ड आए खुल जाती है तो आप आखों से भी क्लियर दिखाई देता है हमें ये स्तर और दूसरे स्तर साफ दिखाई देने लगते है दिव्य चक्षु की संपूर्णता से हमें बहुत सी चीजें आखों से ज़्यादा साफ दिखाई देने लगती है इससे हमारी हरकते बदलेंगी हमारे विश्वास बदलेंगे हमारी समझ बदलेंगी थर्ड आए खोलने के बाद हमारे विश्वास बदलेंगे हरकते बदलेंगे और हमारे एक पॉजिटिव ओरा रहेगा सकारात्मक हो रहा है यानि ब्लू कलर के वाइबरेशन पॉजिटिव वाइबरेशन निकलेंगे जो आपको सकारात्मक परस्ति सकारात्मक बनाएंगे ठीक है तो यह सभी चीजे है जो हमें यानि लेवल से अलग-अलग लेवल तक है लेकिन मैं आज बात कर रहा हो हमारी जो अडवांस कोर्स के बारे में या अडवांस लेवल के बारे में लेकिन उससे पहले में बताओ यह जो कंसेप्ट है कॉस्मिक एनरजी का या फिर यह जो कंसेप्ट है बड़ों के लिए भी है लेकिन बच्चे के लिए ज्यादातर काम आता है कैसे होता है इसके अंदर हम 30 दिनों तक बच्चों को train करते हैं इसके अंदर जो levels होती है वो levels से हम बच्चों को आगे ले तक लेकी जाता है पहली जो लेवल है बच्चे 7 दिन के अंदर 7 days में आखे बन करके card recognition करते हैं आखे बन करके उनको clear दिखता है विचार शुन है alpha है यानि आखे बन करके वो card recognize करते है color recognize करते है थोड़ा बोट reading आ जाता है बाद में आखे बन करने के बाद उनको हम पढ़ने के लिए बोलते हैं कि आप एक page read करो daily basis पे ऐसे 3-4 दिन करवाते हैं next level कुछ ऐसा होता है कि जहाँ पे 15 दिन के बाद बच्चा एक paragraph पढ़ता है कुछ ऐस तरह से एक paragraph उसने पढ़ लिया और यह paragraph पढ़ने के बाद किताब को ऐसे बन किया और बाजो में रख दिया अभी वो paragraph उल्टा भी पढ़ सकता है तो और आके बन कार कि वह स्कूल में जारा हूँ तो वो क्या बोलेगाँ रहा स्कूल में जा एक इस LEVEL तक में जाता का बच्चे जाए और इस LEVEL तक हम उनस Uno को ले के जाते वह है सब्सक्राइब करने के बाद बंगे पutने किताब करें अब स्मेल करने के बार बच्चोर तुझे क्या दिoug बुक में 20 पेस्पे क्या है बच्छा आखिबन करेंगा बोलीगा 20 20 20 मम्मी मुझे एक टाइगर दिख रहा है उसके बाज़े में क्या लिखा बोल जंगल में एक शेर अपने सातियों के साथ ऐसा दिख रहा है वह पढ़ सकेगा बाद में इतना हम प्रैक्टिस करवाते कि वह पूरा को पूरा पेज पढ़े इसे कहते है इसे कहते है आखे बन करके रीड करके याद रखना जरू कहूंग इसे बच्चे में चाहता हूं क्रियेट करना जो एक बार पढ़के याद रखे और यह इतना जबर्द साइंस आया है मैं इसकी क्या तारिफ करूं में बताओ एक चीज में यहां पर शेर कराओ जरू से ध्यान से देखिए आज यह चीजे बड़े लेवल पर सिखाए रहे ह है और बड़े-बड़े इंस्टिट्योट्स है वो यह चीजे सिखा रहे है जैसे स्वामी बाबा रामद्य बाबा करते हैं इसके बारे में ध्यांस सब्सक्राइब करके भी चीजों को देख सकते हैं और बहुत जल्दी एक बार चीजों को देखा और फिस टोर हो जाएगा डेटा तो जो मैं कई बार कहा करता था ने कि इतनी ज्यादा होनी चाहिए कि सारी चीजें आपके बेन में स्टोर होती चलिए इसका पुरा साइंस जो है जैसे हमारे बाहर के दो आखें ऐसे हमारे पीनियल जो ग्लेंडर उस वो भी आख के तरहीं काम करता है लेकिन वैसे जिसमें लैंस ऐसा नहीं होता है जिसमें यह होता है में इसके उपर तो अभी बहुत शोध चल रहा है पूरी दुनिया में औभारत में यह साइंस अभी 2013 में बात 2014 में नहीं कर hey प्रेक्टियों की बात में तो इतनी प्रैक्टिस हो जाती है कि एक पेज ऐसे सामरे रखा और वो पूरा स्कैन हो जाता है तो मुझे लगता इन चीज़ों को बढ़ाया जाए तो बहुत दूर तक हम लोग जा सकते हैं आखे बन करके बच्चा एक बार पढ़ता है याद हो जाता है कि सभी लेवल्स हम एक महिने के प्रोग्राम में सिखाते हैं तो कितने बच्चे हैं जो इस चीज़ को सीखना चाहते हैं घर बेटे से meditation ओ जानते है ध्यान की अंदर ये थर्ड आएक के बारे में जानते है उसका महत्व जानते है उसका मूल ले जानते है मुझे पता है कि यह सभी करना चाते लेकिन ये सभी के लिए नहीं प्रोग्राम है जैसे एक गुरु अपने शिश्यो को बोलता है यह मेरे पास स्टोन है गुरु कहते है यह स्टोन है और यह स्टोन की क्या वैल्यु है उज्ञे जानना है वो स्टोन को लेके जाता है सब्जी मंडी में दिखाता है मेरे पास टोने इसकी क्या किम्मत है वो सब्जी वाला देता है उसका वजन एक किलो लग रहा है मुझे एक किलो लग रहा है मुझे वेंग बैलेंस नहीं है उप ये मुझे एक हजार रुपई देता हूँ वन थॉजल नहीं था उसी स्टोन को आगे लेके जाता है एक ज्टोन इसकी क्या वालु है और ये हमारी काम की चीज है यह मैं चाहिए मैं तुम्हें 1,00,000 रुपई देता हूँ वन लागु मुझे जानना था वस बेचना नहीं है वो आगे जाता है एक diamond वाले के पास, दिखाते हैं ये stone इसके क्या लिए, diamond वाले चेक करते हैं, बोलते हैं ये तुझे मिला कहाँ पे, कपड़ा लेते हैं, लाल कलर का, उसके उपर रखते हैं, बोलते हैं ये unmold चीज़ है, इसकी कोई value नहीं है, pure diamond है, हम तुम्हें एक करोड रुपए देते हैं, वो बोलता है, नहीं मुझे भेशना नहीं था, जानना था, वो stone लेके अपने गुरू के पास आता है, कहता है, कि उसके पास घ्यान नहीं है, वो कुछ काम का नहीं था उसके लिए, यह पॉजिटिव लोगों के लिए है, सकारात्मक लोगों के लिए है, जिनको पता है अग्या चक्रा, जिनको पता है cosmic energy, meditation, उनके लिए अन्मोल्ड रहेगा, लेकिन मैं आपको सभी को बताना चाहूँग आके है ना, क्यों पढ़ना चाहते हो, बनाको से, एक किलो सबजे, लेकिन कुछ अलग परपस के लिए पढ़ना है, आके बन करके जब बच्चा पढ़ेगा ना, वो पूरी किताब याद रख पाएगा, यानि उसका पढ़ाई में एक नमबर आ जाता है, studies के अंदर एक नम होगा, इसके लिए करना चाहते है, तो एक अलजार रुपे किम्मत है, मेरे लिए वो वन थाउजन होगा, लेकिन आप इसके लिए चाहते हो कि मेरा बच्चा पढ़ाई में आऊ जाए उचार, और वो जिंदगी में भी एक बड़े पोस्ट पे जाए, एक बड़ा सफल्द हो जाए, जैसे एक मैडम आये, कहा, कि मैं मेरी बेटी को करना चाहती हो, यह मेरी बच्ची को में कलिटर बनाना चाहूंगी, वो मैम ने कहा, मैंने कहा, ठीक है मैम, यह कोर्स कीजे, जो कोर्स कम्प्लीट हो जाता है, वो कहते है, सर कलिटर बहुत चोटा है, मैं अपने ब बता है? मेरे लिए वो 110보 creators से भी tax beneficial जब आखे बनकर के, वो अपने आपको जांद रहा है मैं कोन हूँ, अपने सभी विकारों को निकालके एक महान पर्पस अपने जिन्दईगी का लक्ष और वह लक्ष साकार करने चेलिए अपनी जिन्दईगी का फटड़ाय का मदद करके अपनी जिंदिए का लक्षब साकार कर के लाकों की करोरों की दुनिया के अंदर जो बडलौ कर रहा है लाकों लोगों की زिन दो की बडलाव Network कर रहा है दस लग बनाना चाहता हूँ ऐसे बच्चे बनाना चाहता हूँ जिनके लाइफ में हमेश्या खुश्या है संब्रद हो और वो कभी भी गलत आदते नहीं जाए एक हाइयर इनर्जी के साथ उनका जीवन में कनेक्शन बिटाओ जिसे उनकी लाइफ एक स्पिरिट्वल एक प् बताना चाहता हूँ लेकिन उससे पहले आपको मुझे बताना है अभी तक हमने जो सीखा है आने वाले दस मिनिट मैं चाहूंगा आपको खाना लेट हुआ तो चलेगा आज आपको थोड़ा सा काम है तो उसको थोड़ा साइड में रखे बच्चों की जिन्दगी के लिए बच्चों का और आपको अमेजिंग दे रहा हूँ और आपके को यह क्रोग्राम इतना फोटेपल है कि सभी बच्चे करने वाले लेकिन कितने लोगों को यह सेशन कैसा लगा तो मुझे चैट में बताना हूँ प्लीज हाव दिस सेशन चैट में बताए प्लीज मैं जरूर पढ़ना चाहूँगा आपको यह सेशन कैसा लगा ओके दीरना मैं बोड़ रहे हैं एक यह जब से मैंने यह चीजे सिखाना शुरू किया था और जब से मेरी लाइफ को मैंने इसके अंदर पूरा डाल दिया मैं पूरा जिंदगी बदल गया एक अनवोज जरूर करना चाह चाहना एक मैं है जिन्होंने यह कोर्स किया और वह फॉरेंड कंट्री से आज हमारे यानि बाहर कंट्री से भी काफी लोग है जो इस प्रोग्राम को कर रहे हैं और जरूर कहूंगा यह आपको बताऊंगा बाद में इसके अंदर आप जैसे में सिखाता हो इसे लाइवल प जो है ना स्टडी पढ़ाए में स्कूल में चाहिए थी स्कूल्स के अंदर चाहिए ऐसी चीज़े ध्यान है कि इनर्जी है यह स्कूल में चाहिए और पताएं आज यह काफी स्कूल्स में नहीं सिखाये जा रहा है और आज शिक्षक की जरुवत है इस पोजिटिव सका रा मैं आपको मिडब्रेइन एक्टिवेशन के बारे में कैसे पता चला का से आपने देखा इसको का से आपने जाना इससे पहले हम लोग मेडिशन करते था बस मेडिशन बोला आपका नमबर दिया बोला इस इस इंसान को कॉंटेक्ट करो मैं कितने दीन के बाद आपकी मोबीन को दिखाई देने लगा है जो बी पहता है याद रह सकता है याद रहता है पहले याद नहीं रहता है इनका इंटर्व्यू हमारी यूट्यूब चैनल पे ज़रू देखिये उन्होंने इतने सारे अन्वो बता है मोविन के बारे में कोर्स का ये चेंच हुआ ज़रू कहूंगा कि प्रोग्राम आपको हेल्प करेगा बच्चों के ओर और हरी डिवलोप्मेंट के लिए कोर्स क्या है बता रहा हूं जान से सुनिए ठर्टी डेस का ये प्रोग्राम रहेगा तीस दिनों का बच्चों को थर्टी दीन हम सिखाने वाले हैं आपके साथ करने होने वाले हो जो बच्चे 15 की उपर है वो करना चाहते हैं लेकिन गैरेंटी नहीं है कि आपको आके बन करके दिख जाएगा लेकिन मैं गैरेंटी देता हूं कि 15 साल की एज है उनका में गैरेंटी लूंगा कि अगर आपको नहीं दिखाए दिया तो आपनी जितने भी करना चाहते हैं तो इनके लिए करियर बहुत बड़ा ऑप्षन है करियर कर सकते हो जैसे मैं सिका रहा हूं यह कोर्स रहेगा वीडियो के फॉर्म में डेली एक घंटे का वीडियो 15 मिनिट का मेडिटेशन वीडियो याने रिकॉर्डेट है आप अपने टाइम की मुताबिक देखोगी इसका टाइम का कोई बंदन नहीं है 15 मिनिट का ध्यान मॉर्निंग के समय पे रहेगा बच्चा जब स्नान करता है ब्रश करता है उसके बाद फ्रेश होके वो ध्यान करेगा यह ऐसा नहीं कि सिंपल ही उसको बैटना है नहीं इसके अंदर म्यूजिक होगा ब्री आपको यह मिलेंगे यह वीडियो कोर्स जो है मनी बैक गैरेंटेड है यानि अगर तीज दिनों का अक्टिवेशन नहीं हुआ मैं पैसे लोटा दूंगा यानि कुछ अमौंड भी लूंगा लेकिन मैं चाहता हूं कि रिस ना रहे रिस यानि सर नहीं हुआ तो बच्चे न ब्रेंट जिम रहेगा ब्रेंट डांस रहेगा जिसे दोनों ब्रेंट बैलेंस होंगे यह वीडियो कोर्स जो है उसके अंदर एक्ट्यू प्रेशर पॉइंट्स हमारे साथों चक्रों को बैलेंस रखने के लिए रहते हैं आई एक्सरसाइज और राटक कॉंसेंट्रेशन होंगे गाइडिड जो कलपना शक्ति को हम बढ़ाएंगे बच्चों की आईक्यू बढ़ाने के लिए कुछ गेम्स रहेंगे कुछ सवाल रहेंगे तो कितने लोग जो हैं इस वीडियो को देखना भी चाते किस लेवल के वीडियो से हैं यानि आप अगर एक कोर्स करोगे तो यह वीडियो देखने पड़ेंगे और काफी पैरेंस के तिसाव वीडियो कैसे हमें दिखाईएंगे कैसे रहते हैं तो मैं आपको एक छोटा सा ट्रेलर दिखाना चाहूंगा कि हमने वीडियो बनाए है ठर्टी आवर्स का सेशन है तीस दिनों तक चलता है डेली एक ग देखना होगा आपको ब्लाइंड फोल दिखाई देने वाला है चीज है हम यहां हम तो इस प्रकार ये इसको करना कुछ नहीं है बच्चे को बेटा देना है और बोलना है कि बेटा तु देख और कर यानि इतना सिंपल यह बनाया है यह बहुत आशानी से आपको यह नहीं कहिना पड़ेगा बेटा तू कर देख वह बच्शो खुद आकर करेंगे करने के लिए आपको कुछ चीज है जैसे है यह करते समय आपको टीवी पे देख सकते हो कॉंपिटर लैप्टॉप मोबाइल पे आप इसको एंजर करोगे यह करते समय में नीचे बेटके करना है कोई सोफे के उपर लेटके नहीं करना है इसका एक क्लास का एंवर्मेंट करना है डेली एक घंटा का क्लास रहेगा वीडियो के मादधम से रहेगा उसके अंदर पूरा सीरियस होना है यहाँ पर पैरेंट्स कंपल सरी चाहिए वीडियो देखते समय क्यों पता है क्योंकि कुछ सवाल रहेंगे बच्चों को बाद में पहला फाइदा है कि बच्चों को आक मिलेगी क्या कह रहा हूं मैं आक और बताओ ऐसी आक है जो वाटर प्रूफ है डश प्रूफ है सांड प्रूफ है यानि 80 साल का बच्चा 90 साल का बच्चा आखिवन करके देख सकता है एक बार आख खुल गई तो लाइफ टैन के लिए वह यानि है ऐक बार बच्चों को आक हो साल का भी और आच इयांका. यानि बच्चों को आज परनिये और सिखाय जा रहा हैu एक नाम किसमें सुनाए आट आफ लीविंग हाथ उपर कीजे स्री स्री रवी शंकर ओके आट आफ लीविंग इसको पुरे वर्ल के अंदर इंटरनाशनल लेवल पर सिखा रहे हैं और इसके अंदर बच्चों को इतना ट्रेन कर रहे हैं और वो चीजे जब सीखे डेवलप हो होते उनकी इंद्रिया वो श्री सी रवी शंकर जी क्या कह रहे है एक बार जरू सुनिए अग्या योगा फोर चिल्रें बेट्वें फाइफ तो एटीन एर्स ओल्ड एंट्विटिव एबिलिटी एंट बिल्स कॉंफिदेंस तो आक्ट अंड़ गट फीलिंग्स प्रफटालर्स ठ्रीजिए आपने लेखना वियुषिंट अपना बच्चे इंटुशन प्रोसस करते देखा अप लोग ने बच्चे इंटुशन प्रोसस करते हैं उनके अंतर्चक्शुग जागरत होते हैं बचचे बहुत कुछ काम कर सकते हैं, कर रहे हैं, तो ये बड़ा क्रांती लेकर आयाए गया भी, शिक्षा के शेत्र में बहुत बड़ा क्रांती आजाए इससे, हमारा अंतास्पुरण, अंतर ज्ञान जाए तो बहुत कुछ हमको प्राप्त होएगा यह क्रांती लाने वाला चीज है और सभी को कहना चाहता हूँ आपके बच्चे करना है यह करने के बाद आपके बच्चे का जो memory है ना senses है वो तो develop होंगे लेकिन memory and concentration इतना बड़ेगा आखे बन करके जो पढ़ रहे हैं मैं आपको एक चीज बताता हूँ आखे बन करके वो alpha में पढ़ रहे जहां पर हमारी दोनों mind एक जगा पर आते है और जब शुन्ने विचार है तब वो दिखाए दे रहा है यानि वो सभी चीज़े memorize हो रही है यानि बच्चा रोज ध्यान कर रहा है आखे बन करके read कर रहा है तो सोचे उसका दिमाग कितना काम कर रहा है मारे अलबर्ट आइंस्टाइन जोन्होंने मनके शक्ति का 4% यूज किया वो भी आखे बन करके नहीं देख पा रहे है और आखे बच्चे आखे बन करके जब देखेंगे याद रखेंगे कितने लोग जानते हैं अंदे लोग होते ना blind उनकी स्मरण शक्ति ज़्यादा होती है कितने लोगों ने सुना है काफी लोगों ने यही तो process हमारे फैंस concentration higher state of mind और जरू कहूंगा यह प्रोग्राम करने के बाद आपकी बच्चे का memory तो इतना बड़ेगा हमेशा स्कूल में फर्स्टी आने वाला है आपको कुछ ऐसे टेकनिक बताऊंगा बच्चे हमेशा फर्स्टी आते हैं सब से important बात क्या है पता है उनको दिखाता है कि बच्चा में आंके बन करके देख सकता हूँ या कोई बाहर हॉस्पिटल में जाए डोक्र को बोलता है सर में आंके बन करके देख सकता हूँ सोचो उसका confidence कितना बड़ेगा और कोई एक skill जैसे badminton है, chase है या फिर कोई भी खेल हो सकता है जैसे skating हो सकता है, cycling हो सकती है कोई भी एक skill में master करना है और उसको जो भी पसंद है उसमें master करना है क्या रहे हो सकता है कुछ भी हाखे बन करके सोचो हमारे इतने सारे बच्चे जो इसको पेपर में फोटोग्राफ आया और एक लड़की ऐसी थी उसके पिता जी ने कहा कि सर आपने तो हमारी पूरी जिंदगी बदल डाली हमारी बेटी चार-चार न्यूड चानल में गई जिन्होंने लॉक्डाउन में कोर्स किया था चार न्यूड चानल के अंदर उसके अभी हुआ और इतना कॉंफिडन्स कि वो शर्माती थी बोलती नहीं थी आज हर इंसान के सामें जाती है और अपने आपको दिखाती कि मेरे पास क्या नौलेज है नेवासा तलुक्या में लहा भेंडा बुद्रुक मदे एका नव अर्षा चिमूकलीन अनोखी कला आत्मसात के लिए तन्वी पंडी तसती चनावे तिना मिडब्रेन अक्टिवेशिन चा माध्यमात न डोले बांधून पुस्तक वात्राने ची तस चलनी नोटान ची किम्मद आने रंगा उडखनाचे देखिल कलाव शिकली लिया है विडब्रेन अक्टिवेशिन ची जोर दिली तर दोले घट बांधून सुधाती मूले कुटली ही वस्तू अंक अक्षर रंगभेत अचुक ओल्खू शकताद इतकस नहीं तर कोणता ही पुस्तक अंसा कुटलाई पांड दोलान वर पट्टी बांधून खड़ा-खड़ा वात्सुने दाखू शकताद हा कुटलाई चमतकार नहीं तरहें एका अलपकालिन प्रशिक्षान आतना साध्य होताँ प्रिंसिपल में आँके बन करके देख सकता हूँ सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब बच्चे को दिखाना जब वो टीचर्स देखेंगे बच्ची देखेंगे आपके बच्चे आपको एक करियर का उप्शन देंगे आपके बच्चे आपकी जिंदगी बदल सकते हैं जरू कहूंगा यह प्रोग्राइम कुछ ऐसा जा पर लाइब बढ़ लिया है आके बन करके जब आपके बच्चे के अंदर यह स्कील आई भी न मैं कहता हूं इससे बड़ी करियर ऑपर्चनिटी आपके लिए और आपके बच्चों के लिए नहीं हो सकते हैं पता है क्यों आज यह सिकाने के लिए कोई तयार नहीं है आपके बच्चे सकार अत्मम जब हो जाएंगे ना और यह नॉलेज दुनिया को देंगे तो सोच सकते उनका confidence क्या रहेगा सोच सकते उनकी memory किस level कि हो सकती है सोच सकते उनका knowledge का explosion कितना हो सकता है और सबसी important बात आपके बच्चों के अंदर ic skill डालो जो बीड के पास नही पर मेरी शादी वोई थी, बच्चे नहीं थे, लेकिन आज मेरी बेटी है, आज पास साल की है, उसको मैंने कोर्स किया, वो लाइस सेशन में पर बेटती है, और उसको आखेबन करके दिखता है, पास साल की है, आपको मैं बताओ, उसका करियर में इसमें करने वाला हो देवांश्री उसका नाम और आपको वो क्या कह रही है ध्यान से सुनिएगा देवांश्री अमरे साथ अभी देखो मारे फेंस आज हमने उसको ऐसे ट्रेंड किया है आने वाले समय पे मैंने आपको साथ में भी रहूंगा और वो भी रहेगी मेरा नाम है दिवांश्री मैं आप थड़ा एक्टिविशन सिखाने चांदी थड़ा एक्टिविशन करने से हमारा माइन बहुत स्क्राव होता है थड़ा एक्टिविशन करने से आप आखे बन करके देख सकती हूँ आपको मेरेटेशन करना पड़ेगा पापा थड़ा एक्टिविशन करने के बाद आपनी बच्चे के बहुत बढ़ेगा आप एक बार पड़ेगे याद रखोगे कितना अच्छा है ना आप बता आप कितने लोग सीखना चाहेगे मुझे येस करो, येस, मुझे बहुत कोशी हो रहे हैं, थाड़ा अक्टिविशन आपके बच्चों को सिखा आए, मुझे प्रमिस करो, प्रमिस, मेरे पापा ने बहुत सुन्दर, मुल्या को उस्पनाया है, जो आप घर बेटे सीख सकते हो, कितनी लोग सीखना चांते हैं, तो मेरे पापा का वीडियो देख लो, घर बेटे सीख, मैं भी ही सीख चुकी हूँ, आप मेरे काम का समय है, चलो मेरे पापा का वीडियो पूरा देख लो, बाई, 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 और चानल को लाइक करो, सप्रेट करो, शेर करो, बाई, इसका स्कोप क्या है, मुझे पता ह कि यह किस लेवल तक जा सकते और ज़रू कौँगा आपके बच्चों के अंदर ऐसी स्किल डालो जो बीड़ के पास नहीं ज़रू कौँगा यह नया साइंस है 2013 के अंदर जब आये था और बच्चों ने अपनी जिन्दगे बदल डाली है इस प्रोग्राम से आपको मैं बता दू यह जो प्रोग्राम है जब मैं लाइव कंड़क करता हूँ न तो मैं बताओ आपको मंबई से लोग आते हैं और उंगाबाद में यह सिखने के लिए पून मगर आज आपके लिए बहुत ही सुना रहा मुखा है कि आप इसका प्राइज शौक हो जाओगे आपको इमिल रहा है क्योंकि यह ऑनलाइन है तो हमें काफे सारा खर्श भी कमाता है और जाता से जाता बच्चों को हम सिखा रहे हैं तो जरू कहूंगा यह प्रोग्राम आपके लिए में गिफ्स लाएं वो है रेखी यह पैरिंट्स के लिए रहेगा मम्मी पापा के लिए जरू कहूंगा रेखी करने के बाद आपके बच्चे को कोई बीमारी हो गई उनको दवाई देनी की ज़रुवत नहीं है आपके बच्चे को सर्दी हो गया या फिर कोई स्पोर्स केल रहा हैं जैसे कोई रनिंग कर रहा रनिंग करते हैं पेर में तकलीफ होती हैं हाथ कटी सारे बौडी में पैन होता है उससे ने बच्चों को रीकी करो, रीकी एक healing होता है, आखी बन करके हम अपने शेरी को देखेंगे, शेरी में चुपी हुई भीमारी को देखेंगे, उसको निकालने का science है, इससे हमने लिया था, किसके लिए पता है, बच्चों को चस्मे है, और वो चस्मे निकालने के लिए, 80% बच् क्या से करना है, मैं बताओ, ये प्रोग्राम आज आपको फ्री मिलने वाला है, इसके आपको कोई चार्ज ने देने पड़ेगा, रिखी जैसे जो प्रोग्राम है, उसका आपको higher ticket प्रोग्राम है, लेकिन मैं आपको बताओ, यह जब लेता हो ना में, 10,000 इसका प्राइज है मैं आज आपको फ्री दूँगा, फ्री, ओके, नेस्ट एक प्रोग्राम है, डिफेस NLP, नूरल लिंग्वेश्टिक प्रोग्राम है, गिफ्स है, कितने बच्चे टीवी जाता देखते हैं, मुबाइल जाता खिलते हैं, आत उपर कीशे, मुबाइल टीवी का बहुत ही प् इंटर्वी थोड़ा सा मेरे यूट्यूब पेज आओगे ना, तीसरे दिन का, यानि परसो, एक तीन दिन पहले एक इंटर्वी लिया था, अदवईत जिसका नाम, उसने कहा, उनके मम्मी ने कहा, सर मेरा बच्चों इतना टीवी देखता था, आज, वो हमें टीवी नहीं दे रहा है, यानि कुछ ऐसा बढ़ला हुआ कि वो मम्मी पापा को भी तीवी नहीं देखने दे रहा है, यानि यह बढ़ला हुआता है, माई डिफेंस क्यों पता है, क्योंकि बच्चों की जो psychological change है, मन के power के change है, neuro यानि brain, मन की एक language होती है, उसको हम प्रोग्राम करते हैं मन को एक सही तरीके से प्रोग्राम करने के बाद बच्चे के अंदर जो भी आदत है टीवी है, गुसा है, चिड़ चिड़ है हाइपर है, उस सभी खता है कैसे, क्या सोच के करना है मैंने पहले भी ये खेड में देखा था मतलब रतनाईरी डिस्ट्रिक में के बच्चे ऐसे करते है, उनका थर्ड आय अक्टिवेट हो जाता है और उसके बाद वो जो है, वो देख सकते है, फिल कर सकते है उनके जो सेंसरी ओर्गंस है, वो डेवलप हो जाते है इसलिए मैंने उसको एंडूल किया और इसे कुछ चेंज आपने क्या देखा है, वेजानती मैंने देखा है, वो जल्दी उठता है और मेडिटेशन करता है, सुगा उठके नहाने के बाद जड़ से मेडिटेशन के लिए बढ़ता है और थोड़ा सा मुझे लगता है, शान्त हो गया है और मुबाइल मतलब वो जो ज़्यादा यूज करता था, वो थोड़ा कम यूज करता है कम कर रहा है, वो भी मुबाइल का क्या है? अभी 11 दिन होंगे टीवी और मुबाइल देखते हैं नहीं है पर यह पर आपने अपना जो एक रचता है, वो ही देख रही है अचा अचा, इससे पहले देखते थे टीवी, ज्यादा कुछ ऐसा? इससे पहले देखते थे टीवी है वो रिमोटी नहीं छोड़ती है देखे सभी आपे सुन सकते है, आरिया जो रिमोटी नहीं छोड़ती थी और आज उसने पूरी तरह से 11 दिन टीवीज नहीं देखी है यानि यह बढ़लाव जो इना ज्यादा दिन नहीं लगते हैं क्योंकि बच्चों के अंदर जो भी चेंज बढ़लाव है हम तुरंद बदल देते हैं क्योंकि बच्चों काफी अच्छे करते हैं और उनके अंदर जो चेंज आते हैं वह जल्दी क्यों आते हैं क्योंकि उनका मांड फ्लेक्सिबल होता है तो यह प्रोग्राम आपको मैं फ्री देना चाहूँगा इसका प्राइज देने पड़ेगा इसका आपको फ्री मिलेगा और एक प्रोग्राम देना चाहूँगा एक अमेजिंग वो है देटा आपके बचे को पता है कॉटिले पंडिता की जो ऐसा बाल नहीं है उसके औरो हरी कोशन का उतर देता है के बीसी या पर काफी सारे आज तक पेंटर भी हुआ था को टिले पंडिक पता है उसने मेंमरी टेक्निक्स उसके दादा थे उन्होंने सिखाय था कैसे चीजों को याद रखना और जरू कौँगा जैसे बोन के नाम सब्सक्राइब यहाँ पर क्रेनियम यहाँ पर है यहाँ सब्सक्राइब करने होते हैं लेकिन आपको आज फ्री है मैं चाहूंगा कि जादा से जादा लोड के दूँ एक है प्रोग्राम हो है मीटप यहाँ आपको वीडियो दूँगा डेली एक घंटे के बाद में मैं लाइव आके सिखाऊंगा मंडे एडे रात को नो से लेके दस बज़े तक हमारा लाइव मीटप होता है यानि मैं खुद आके सिखाता लाइव आपके जो भी क्वेश्चन से डाउं से उसको क्लियर करके आपको next level पर कैसे जाना है क्यों पता है तीस दिनों का जो जर्नी है न उसको सीखने के बाद यानि तीस दिन कप्लिट हो गए आपके उसके बाद आपको 15 मिनिट का मेडिटेशन करना होता है जो मैं आपक कि कौन सा होता है उसमें सभी से एक मेडिटेशन आपको कमपसरी करना होता है क्योंकि आपके रिजल्ट मल्टिप्लिकेशन में आते रहे ऐसा नहीं कि तीस दिनों के बाद आपको दिखना बंद होता है वो दिखना चालू है लेकिन उसके बाद प्रैक्टिच चाहिए बच भी स्टुडेंट आते हैं और उनको गाइड करते हैं इसका कॉस्ट माइड डिफेंस 999 यह आपको फ्री मिलेगा यह आज थर्ड अक्टिवेशन ड्रेक की एनल पी मिमरी पावर वीक लीमिट अपस जिसका टोटल कॉस्ट माइड डिफेंस में जो लाइक अंड़ करता हूं 52, से ट्रिफल ना एं तो मुझे बताना कि इतने लोग चाहते है को कॉस करना से आए कितने लोग चाहेंगे करना है काफी लोगए लेकिन कितने लोग ऐस सर पीसो करें कतने हैं जरूँगा यह aprox आपको मैं एक shocking amount में देना चाहूँगा एक shocking amount है, आज आपको ये course 7999 नहीं माइड़ेंस उससे भी कम मिलने वाला है आज ये course आपको 6999 नहीं उससे भी कम मिलने वाला है आज आपको ये course मिल रहा है 5999 नहीं नहीं, चाट में बताओ आपको सभी आफर में आपको एक golden opportunity दूँगा इस सभी को यह सभी नॉलिज में शायर करूंगा कितने हैं जो चाहते कि इसका कॉर्स होगे आमोल जी आज भी आया है वो बोल रहे कि सर्ड टू थाउजन रखे हैं तू थाउजन फाइंड्रेट अशुप सर्ड बोल रहे थी थाउजन ऑके ओम बोल रहे हैं 5000 शुराज बोल रहे 1000 को एक भी बढ़ला एक भी चेंग मैं फ्लिप करके पढ़ना शुरू किया था क्यों सार बोलते कॉंटर पर इंडिक पाड़िफें सोचेंगों ऐसे बच्चे जिनके अंदर पूरा चेंग अभी बहुत यह हो गई है अभी वह सब पढ़ती है और लर्निंग बहुत पास्ट होगे उसकी पहले राइटिंग मे लर्निंग करती है उसने बुक देटी फ्लिप करने को और आपने बोला का इमेजस बेख ती एक देखो हुझ मैं यह उसके पंपा भी दंग रहेगा कि ऐसे कैसे हो सकता है जब में भी इसको पहली बार देखा था, आइवा शौकी यह कैसे मुम्किन है याने उनके हाथ में तपस्या के हाथ में बुग दिया था, स्मेल करने के लिए और उसने सबी जो बुग की किताबे हैं, हर एक बुग दिया, सबी किताबे को इमेज बता रहे हैं इसका आज यह चीज़े में सभी के लिए देना चाहूँगा और जो 25 फैमिली जेना उनको ओफर देना चाहूँगा नहीं तो यह जो थर्ड अक्टिवेशन है वही मिलेगा अगर बात में सोचोगे बात में आपको वह जो प्राइस में बताऊंगा ना वो मिलेगा लेकिन आगर आज आपने डिसीजन लिया न तो इसके साथ यह प्रोग्राम मिलने वाले हैं अगर आज आज आपने बच्चों की जिन्दगी के लिए उनकी लाइफ के लिए आपने बहुत सुंदर सा डिसीजन लिया और यह पता है यह डिसीजन मनी बैक रहेगा अगर 30 दिनों के अंदर आपके बच्चों को आके बन करके नहीं दिखा, मुझे आना है, बोलना है सर्फ, कुछ फाइदा नहीं हुआ, बच्चों को आपने जो बोला था, वो बक्वास था पुरा, और मुझे पैसे चाहिए, मैं आपको एक भी कोश्चन नहीं पूछूंगा आपके पैसे लोटा दूँगा, मुझे पॉजिट्व लोग चाहिए, सकारात्मक लोग चाहिए, जो मुझे पता है कि वो जूट नहीं बोलेंगे, और वो कॉर्स लेके जूट नहीं बोलेंगे, ठीक है, पुछ चीज़े मुझे पता है, तो मैं बताओ, यह शॉकिंग अम प्रिकी जैसे प्रोग्राम, एनलपी, मिमरी पावर, थर्ड आए, आपको अभी के अभी करना क्या है, आपके एक बच्चा है, दो बच्चा है, सभी के लिए काम आने वाला है, आपको यही आमांट में पूरा फैमिली, इसमें मम्मी भी आएगा, पपा भी आएगे, बच् के लिए है, यह चीजे सभी के लिए बनाई है, ऐसा नहीं कि यह बच्चों को काम आएगा, बड़ों के भी थर्ड अक्टिवेशन होता है, यहापे पैरेंट्स भी सीखने वाले है, और ज़रू कहूंगा, जो बड़े है, जो इसमें करियर करना चाते हैं, तो उनके लिए यह offer है, यानि 4999, अगर आपका age out है, यानि 15 के आगे है, वो करना चाहते है, as a career के लिए, तो यही offer है, मैं आपको guide करूंगा, कैसे कर सकते हो, मैं बताओ, यह offer आपको मिल रहा है, माड़ेंस, फोन पे, गूगल पे, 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 पे रेजिस्ट्रेशन करना है, कोई फोन ना कोट, आप अभी क्या भी registration करना है, तो यह registration करने के बाद, आपको मुझे WhatsApp पे payment किया वाटा, फोटो, screenshot बेजना है, अपने जो भी payment किया है, मैं आपको एक link दूंगा, website की हमारी, उसका उपर user ID, password होगा, और वो password डालके, आप यह video को sequence ली देखाँगे, security दिया है, user ID, password का, video day 1, day 2, day 3, उसके अंदर audio के file रहेंगे, follow up रहेगा, यानि video देखने के बाद, आपको क्या करना है, practice कैसे करना है, उस सभी system है, आपको कुछ भी problem आए, तो हमारा team आपको support करेगा, और मैं बता हूँ, आज के लिए यह offer है, so सोचना नहीं है, this is under now, okay, for triple nine में मिल रहा है, जिन्होंने registration किया है, okay, मैं बता रहा हूँ, यहां पर, यहां पर मैं बता दो, काफी लोग कह रहें, registration कैसे करना है, प्लीज इसका screenshot निकालिए, इसका screenshot निकाल के रखे, काम आएगा, screenshot निकालिए, screenshot निकालिए, सभी लोग, मैं चाहूंगा कि आज 25, और कोई भी जाना नही मैं आपको छोडने ने वाला हूँ, पता है क्यों, पता है क्यों, जब मैंने ये चीज़े, at a age of 25 समझे ना, 25 साल की उमर में, मेरे दिमाग में यही था, यह मुझे बच्पन में क्यों नहीं मिला, मैंने 10-10 घंटा प्राक्टिस किया था, 10-10 घंटा, और मैंने सोचा कि मु करना चाहूंगा क्यों क्योंकि यह जो कोर्स है, जो रेकी के मैं आपको बताओ, यह नेक्स लेवल के रहने वाले हैं, इसको आपको चार्ज करने पड़ेगा, या अभी फ्री मिल रहा है, इसका उपर्चिनिक का फाइदा लो, किसी के कुछ डाउट से क्वेरी से प्लीज सब्सक्राइब करें, तो मुझे बताइए कि स्कोर्स के लेड़ेट, ठीक है, तो आप हाथ उपर कर सकते हैं, कुछ भी क्वेरीज हैं, डाउट से, प्लीज रेज देना, ओके, अद लो, अद लो, अद लो, सर बोलना चाहते हैं, और मुझे कॉल ना कीजिए, यहां पर कॉ करिये, अद लो, सर अन्म्यूट कीजिए, आपके मोबल पिक मेसेज आ रहा है, बोलिये सर, यह सर, बोलिये, हाँ जा रही है, यह सर, हाँ बोलिये, क्या सबलता है आपका सर, बोलिये, कुछ भी डाउन से क्वेरीज़, बोलिये पास इसक्राइब नहीं है, तो आपके नहीं है, सर आज के लिए उफर है, आपको आज लेindi कर सकते हैं, पास से उपर हैं, गल्पiell फॉपरय हैं बास साल के उपर है, खरी गौर पर簡नला फॉपर है, वेरी गौराट फिलnahme वेरी गुऺल यह लेकिन आप ही करिए नकियोंट तो आप यह चीजे कर सकते हुआ अभी आप जुड़े रहिए मैं आपको बार मैं बताँ पर क्या करना है अब जुड़े रही है और किसी के डाउन से क्वेरीज है और और अगर यूट्यूब चैनल ले देखो जिसके उपर मैंने साथ साल से वीडियो डाले है यूट्यूब से मुझे पैसे आते हैं काफे सारे ड्यूट्यूट्याइजिंग और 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 यह की टॉपिक है यह की टॉपिक है थर्ड आए और मेरा साथ सालों की जरने देखो के तो मुझे बोलना भी नहीं आता था उस समय के वीडियो से जहां पे मैं बच्चों का ऐसे क्लास में स्कूल्स क कि वैल्यू क्या है क्योंकि एस सिखने के लिए मैंने लाग और रुपए कर्श किया है और आपके पैसी की वैल्यू में जानता हूं आपको कभी नहीं फसाओंगा ठीक है तो यह मेरे विश्वास के साथ करना है आपने ऐसे क्या-क्या बढ़लाव देखे आवीन के अंदर क कि अंदर बढ़लाव सबसे पहला आया कि टीवी बिल्कुल ही बंजर थिया वाँ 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 तीवी नहीं देखता है तो यह गुसा करते थे यस उसके बिल्कुल भी खतम हो गया और तीसरी चीज इनके अंदर एक और भी बढ़लाव अच्छी आई है कि पढ़ने मे खाली समय में नहीं रहते हैं पढ़ने काम ऐसा कुछ ने कुछ किताब ले लेंगे राइधिंग करेंगे और अपना लगे रहते हैं पूरे दिन जैसे टीवी और मोबाइल चूटा तो बस यह काम में लगे रहे हैं बच्चों को कहना पढ़ता है बेटा पढ़ाई कर कि बान देता हूं और इसमयल करके मैं कहीं रख देता हूं छुपा देता हूं तो दूर के लेकर आजाते हैं बता देते हैं यह हैं आख बनके अपने बच्चों को भविष्य जदी बनाना है पैरेंट्स को तो यह लेकर के और बहुत मिनिमम चार्ज पैसा है बहुत जादे पांच यह रुक्रा कहीं भी आदमी यूज कर सकता है खट कर सकता है तो लेकर के बच्चों को कोर्स कराने की ज़रूर से सभी पैरेंट्स के रिक्वेस्ट करूंगा कि वो और अपने बच्चों को यह शिख्चा एजुकेशन जरूर है तैंक यू बरे मच और मेरे मिशन मे आपने कॉंट्रिब्यूट किया कि लाइफ में ने दस लाग बच्चों को इस चीज़े सिखानी है और अभी जैसे बच्चों को बनाना है और यह नॉलिज बच्चपन में ही मिले मैं यह चाहता हूँ ओके सर कोई डाउस है प्लीज गोपाल सर आप फोन भी कर रहे तो शाह मेरे जो गुडिया है सब्सक्राइब होगी है तो हां तो वह वाली गुडिया है साड़ी चार से ज्यादा पौने पाँच सर में सभी को बताओ यह सभी का डाउट्स क्लियर होगा जिनके भी पासल के पहला चीज है सर में कोर्स दूंगा दीदी को आएगा मगर मैं अगर ए से नहीं दूंगा क्यों पता है क्यों कि हमारे पास और दस साल है क्योंकि कि एज कितना 15 मेरे बच्चे मेरे बच्चे पांसाल की लेकिन क्या होता है चोटे बच्चे को हम कुछ बोलेंगे वो नहीं सुनना सुनते हों उनका हमें सुनना पड़ता है आपको पता यह सब्सक्राइब करेंगे यह देखिए हमारे पास चार साल के भी बच्चे उनका एक्टिवेशन हुआ है लेकिन वन परसेंट चांसे नहीं करेंगा लेकिन आइसा नहीं कि वह जिंदगी में ने कर पाएगी मैं क्या कर रहा हूं अगर आज नहीं हुए तो च्छे महीने के पास साड़े पाच को गए नसर को करने वाली है और आपको में ट्रेंड करने वाला है आप एक टीचर बनने यानि आप कुछ ऐसा बनोगी कि कि आपके पास कोई भी बच्चा आए ना आप उसको सिखा भी सकते हैं आपको मिलता है तो वह सपोर्ट हमेशा के लिए रात को नो से सब्सक्राइब करें और यह वीडियो भी आप लाइफ टाइम के साथ रहेंगे आप उनको बड़े होने के बाद भी दिखा सकते हैं और यह वीडियो आपको जो पूर्स मिलेगा ना थर्टी डेस का उसमें यह उसमें आप क्या करता हूँ अभी आफी कफी दिनों से अपार चाल उयुक्त क्या कर रहा हुआ यह इनक्तिविशन यह बस दस या बारा दिन का प्रोग्राम है उसमें बारा दिन में वह जाते बच्चे बच्चो को दिखना कब शुरू होता है साथ से आठ दिन में शुरू होता है सब्सक्राइब है क्म ciao 10 लिए का लिंक मिलेगा उसका सेकूरेटी होती उनके उसी प्रकर हमारा अप्लिकेशन नहीं है हमारा वेब साइट है वेबसाइट के आंदर वीडियो रखे हुए है वो लिंक मिलेगा आपको बताओ से हाथ वडिए से हाथ उपर कीजे गा के आपके पास आ रहा है बटाई ये यहां आप बताइए ग्यालेक्सी जेशल लग राए तेर्फिक कर रहा हूं ऐसबु के पास आएंगे सबी को मैं चोड़ने वाला सभी को आप सभी को करना है अधार कोशिश करो वेर गुड बूल अभी कि अधार सवाल है सर आपके कुछ सवाल है मैं आपको देख रहा हूँ यस बोलिए बोलिए बेटा कुछ तो भी बोलो आवाज आ रही है है हाँ बूलिए पंदरा मिनिट का है सब एक गंदे के इंदर कर सकते चलो आज करिए इस सभी को पेमिंट करना यह चीज़े और किसी की कुछ डाउट से क्वेरीज है आपका बच्चे का एच कितना है सरी एच कितना है बेटा का और एक सुनना जो मेरा बच और एक फाइदा ऑनलाइन का फाइदा क्या है आपके घर में कितने भी बच्चे उनको सिखा सकते हो दूसरा फाइदा है पैरेंस सिखने वाले है यह बड़ा फाइदा जब हम लाइव क्लास लेटेना पैरेंस को सिखाते बहुत लेकिन उपर-उपर का लेकिन जो डीप सब्सक्राइब करना तो अभी रेजिस्ट्रेशन कीजिए स्क्रिंशॉट निकाल दब दो जो पे किया है उसका बेजना है इसका स्क्रिंशॉट निकाले और नहीं न हमारे सात सर्थय बटा दूब प्लीज सर अन्मुट कीजिए सर इस बोली एग ने कंड़ा में सिखना चाहता हूं अपके बच्चे को हिंदी नहीं आती है नहीं हिंदी नहीं आते हैं कितना एज है उनका एज कितना है थोड़ा थोड़ा काट्वों वगेरा देखता होगा तो हिंदी समस्ती हो थोड़ी थोड़ी जादा ने मुवीज कॉपर रहिए होंको शिकाने नहीं आते है वो अईसा कुछ ने समस्ता कैसर की आशा थोड़े बहुत ज्यादा नहीं इसमें 80% exercise है कितना 80% exercise क्या है डांस है exercise क्या हाथों के है meditation है अगर मैं उनको कहता हूँ कि बेटा हिंदी में बोलता हूँ बेटा हाथ उपर करो तो समझता है क्या नहीं समझता हूँ समझता है तो इतना बहुत है एक्षन नहीं करूंगा ऐसे बोलूंगा डायरेकली ऐसे हाथ ऐसे करके हाथ उपर करो तो समझेगा क्या कर सकते हैं मुझे बाद में कॉल करें आपको कुछ बताऊंगा ठीक है कि और कोई हैं जो कुछ सवाल है कितना यह सवाल किसकीप करना चाहते है focus लोग में यह बताव कि की समझे है चाहती कि कुछ वजह भी है जो मैं चाहता हूं कि मैं एक हजार में बी रख सकता था सभी लोग जूट जाते थे मगर नहीं रखोंगा क्यों पता है क्योंकि पहला चीज है यह प्रोग्राम काफी हाइट टिकेट वाला है रिखी सिखने के लिए आपको 25 से 30,000 रुपई खच करने पड़ेंगे लेकिन वो बाद में नहीं पे करेंगे और उससे भी स्पोर्स में इसका इतना बेटर यूज होता है जैसे एक बच्चा है उसमें एक कॉंपटिशन में कहा था रनिंग वाले और रनिंग करते समय कहा कि मेरे पेर बहुत दुख्या हाथ दुख रहा है और मैंने क्या किया आकि बन करके उससे भी बिमारे को टी किया बर स्कूर म मेरे अभी तक हाथ पेर ने दुखते कभी भी यानि एक पेन किलर की जो दवाई देते हो ना वो देने की जरूवत नहीं है ओके पहला चीज है रिखी हमेशा के लिए मम्मी पापा के लिए भी काम आता है नेक्स्ट है एनलपी मोबाल छोड़ने के लिए आप मुझे कितना हाले हो है memory techniques के मैं बताओ 11-12 में बच्चों को ट्यूशन लगाने की जरूरत नहीं है पताए क्यों क्योंकि यह techniques मैंने 12 में यूज किया था इतने सिंपल मेरा अनवर 12 का साइंस का आपके बच्चों को को कोई डॉक्टर बनाना है इंजिनर बनाना है नो इनी क्लास आपके लाकर उपए बच्चेंगे यह प्रोग्राम आज आपने किया इसके साथ जो गिफ मिल रहा है बच्चे को अगर आख मिल गई ना अभी मैं हाट टर्चिंग अनवर शेयर कर रहा हूँ अभी हमारे एक सर है मंबई के उन्होंने यह कोर्स लिया और मैंने उनको फ्री दिया पढ़े उनके बच्चा ब्लाइंड आखके नहीं साथ साल की उम्र है उसकी सवेट और यतना परशान की वो वीडियो को नहीं देख रहा है या फिर ऑडयो को भी हम बोलते है कि आप रहा हाट करो कोस्मिक एंब देखो चक्रास को देखो ऑगो तो उसने को भी कलर नहीं देखे हैं उसने कुछ देख नहीं पार है कोई चीज के लिए रहे वह बताएं नहीं पारा है कैसी भी करके और अबाद में आते हैं वहां पर रुप जाते हैं होटल के अंदर आपकी जो भी फीज़ें पेग करेंगे मगर आपके बच्चे को आखे सचो जो बच्चे के आखे नहीं उनको पूछो कि आखो की वैली किपने है आपकी बच्चों के जिन्दक के लिए आप सीफटी आख देख सकते हैं सेवटी के बढ़ी जिसह सुच्टी नहीं होता है याने गाड़ी के अंदर एक टायर पंचर भी वहाना तबहीं दूसरा का करेगा स्टेपनी के लिए दे सकते हैं तो मैं एक पैसे आपकी पैसे जाएंगे ने लेकिन एक भी बढ़ लाओ एक भी चेंज आया ना बहुत हो गया जैसे हमारे फॉलॉप होता है हमारा वीकली मीटप यह हमारा मीकली वीटप का वीडियो है मैं डिफेंस जब बच्चे आत लाग का फ्रेंचेज लिया है मैं यह चीजे मैंने पहले बार जो ठड़ाइकों सिखाता बाद में जो एनल्पी सिखने के लिए उदर काफी सारा पैसा खर्श किया काफी सारे किताबे पड़ी तभी जाकि यह नॉलेज आया और जरू कहुंगा जो बढ़लाव आते हैं ना जब मैं एडिशन करता तो मुझे बहुत अच्छा लगता है अरी वाँ तो यही तुम्हें चाता था आपको अच्छा लगी वाँ वाँ अब मेरे टीवी मूबल भी चुट गया है ओके अध्रेट के लिए जोड़दार क्लब बचाईए वाँ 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 वेर रजा देता हूं अर्य वाँ उवाँ एक पेज बताने वाँ पूरी श्टोरी बता देता है वेरी लुद हाँ वेरी नाइस इसे प्रेक्टिस करो अध्रेट के लिए जो नब गयाए वेरी नाइस वेरी गौद आपर प्रेस्टीत रहरा हूं दो राइटिंग भी अबी और आपने लिए बेचा हैं अभी मैं आपको पर पर पट्टी बांके पुरे पीच एक एक अपने मायन में बिठा दे रहा है आप पर पिपा और मैं सारे काथ्स त्होड़ा इस कर सकते हूं इनके लिए जोड़ार क्लाप जाए जोड़ार जोड़ार I need more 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 claps तोड़ा धूरा रहा है तोड़ा मुझे आपको पर पट्टी बांगे तोड़ा रीडिंग भी आ रहा है वेरी नाइस हा वेरी गुड़ बेटा यहां पर मैं कानल्स कर रहा हूं काफी खुशी वाली बात है मैं जो मिशन है वो साकर हो रहा है आपको मैं बताता हूं यहां पे नाइन लोगों ने एडिविशन लिये हैं नाइन पी पर्सक्राइब करने हैं अगर आपकी प्रॉब्लेम्स है कि आप नहीं पे कर सकते तो बाद में मुझे करके मेसेज करिए मेसेज करिए अभी कि सर वी हम सीन तुड़े विबिनार ओके आप ऐसा मेसेज करेगी सभी वांट टू पेमेंट हाफ एंड हाफ लेटर तो मुझे मेसेज करें ठीक है मेसेज करके मैं आपके लिए आफर रखूंगा आपके लिए रखूंगा तो जबी पूरा पैसा आ जाता ह है तब में आपको दूगा उचाहे 15 दिन लगे आपको लेकिन में आपको बीच में नहीं करूंगा क्यों पता है क्योंकि हमारा जो पूरा स्टीम में रखा हुआ है और तो बीच में जो वीडियो देता हूंना हाफ वीडियो काफी लोग कहते है सर हमें हाफ कोर्स दीजे ये दीजे तो होता कुछ ऐसा है मेरा एक मैंने बीच-बीच में अगर आप जो पुराने हो तो मैंने दिया यह भी हो ऐसे करने के लिए कहता हो आपको मैं हाफ कोर्स देता है लेकिन होता कुछ ऐसा है बच्चों को आपके बन करके दिख जाता है और उनको क्या लगता है अभी हो गया दिखना तो हो गया लेकिंगे वह सब्जी पाला है और बागी के पैसे में जब पूछता हो ना वो फोन नहीं करो कि सर में बार्ग में प्रे करोंगा अभी मेरे पास पैसे तो प्लीज में अभी वह चीजे नहीं करने वाला हूं क्योंकि मैंने पृरीज है यह ना पर आप खुद ही बता रहेते कि यह कोई इंपोर्टेंट चीज नहीं है इंपोर्टेंट की हमारे लिए क्या है कि बच तो उसे उसका बेलीफ होगा उसकी वीजुल्स पावर बनेगी, वीजुल यानि वीजुलाइज़शन, उसका माइन एक जगा पे टीक जाएगा, बेटेगा, उसका माइन एक जगा बेटेगा, और नेक्स्ट लेवल है, कि अटमेटिकली सर, अटमेटिकली उसको आके बन करने की नहीं, वो ऐसे भी पड़ बच्चों को एक अध्याधमर् लेवल पे उचाहिक लगा जाने के लिए, जैसे गलत आदत हो सकता है, गलत आदति क्या हो सकता है, या फिर चोरी हो सकता है, या फिर जोरी जाने देखी उनको वो सुरक्षित रख्टी है जैसे मैं कहता हूं वाइब्रेशन निकलते हैं पॉजिटिव और निकलता है तो यह जो उरा है ना वो कभी गलत आजाती संगत ही नहीं लगेगी उनके पास जैसे मैं इसको डिस्क्राइब करो तो एक छोटा बच्चा है ना ज उसी प्रकार जो तपस्य तपस्य होता है यानि उनको देखने के बाद ऐसा लगता है कि उनको देखते रहे उनके पास बैटे अनके उनके पॉजिटिव वाइब्रेशन निकलते हैं सेम वे बच्चा जब रोजाना ध्यान करेगा ना आप उसके फैन हो जाओगे इस लेवल लेकिन यह बोनस में मिल रहा है आके बन करके देखने का यह ममी पापा है टीचर है और उनके बच्चों ने किया उनका बेच्चा इंट का पुरा इंटर्वी देखे हो अँपर है और उन्होंने का सब मेरा बच्चा शान्त भी हो गया है यूटूब पे आपके वीडियो द आखे बन करके वो बता रहा था पहली बात तो यह जब सर ने और हमने ऑनलाइन यूटूब पे जो देखा ना वीडियो मेरा बेटा जो ज्यादा चंचल है वो कम हो जाए सिर्फ हमें इस रिजल्ट की आपेख्शा थी कि हां उसका जो खुद इंस्पार होकर नहीं कर रहा तो भी हमें रिजल्ट आएगा समझो खुश हो जाएंगे हम लेकिन बाद में उसका थरड़ाई जो ओपन हुआ और उसमें जो हमारे सामने जो चमत कर बोलो जो दिखाया ना तब हमें पूरा यकिन हुआ कि सच में इसकी थरड़ाई ओपन हुए है और वो पढ़ रहा है प्रोग्राम से कि आपके बच्चों को पट्टी बांगे देखने का एक महिना बहुत अच्छा लगता है आपको पट्टी बांद रहा है पाद में आपको भी वो चीज़े नॉर्मल चीज़े लगती है लेकिन जो बच्चा ध्यान करता है और हमेशा उसके अंदर जो सकरात जैसे अलग अलग चीज़े हैं जो हम उनको ब्रेन के तरह से और भी को रिलेटेट चीज़े से लॉप प्रट्रेक्शन हुआ आप जानते हो जिसके अंदर विज्वालाइजेशन का यूज करते हैं तो आप अपने जीवन का गोल बनाओ लक्षे बनाओ मैं हमेशा कहता हू मैंने आपने गोरो आपके जो सिकाता हो आप मेरे जीवन में चाहिए और जीवन करनी है आपके जीवन के जबही सपने आप कैसे साहगार कर सकते हो माइन ट्रेनिंग है वो सभी चीज़ें भी इसमें पुरा जाएं थाओ यह वह बच्चा ऐसे बताना लग जाएगा बीस औ पढ़नी पढ़ेगी सर पढ़नी नहीं किताब लिया हाथ में मार्केट से कौन सा भी उठा के लिए हम लाइबरेरी हैं लाइबरेरी के उपर हमारे बहुत सेमिनर ओल है बहुत बड़ी लाइबरेरी है किताब लेके आए एक इंग्लिश की वह चेतन भगत बगत चेतने सब्सक्राइब करके नहीं कुछ नहीं कर सकता तो आप नहीं करते तो बच्चे को कैसे सिखा सकते यह जैसा होता है सर जिम्नेस्टिक पता है सब सब्सक्राइब नहीं सीख सकते हैं बड़े होके नहीं सब्सक्राइब करोगे तो आप नहीं करोगे बच्ची को आएगा और आपको जरूरी नहीं कि आब को आए लेकिन आप बच्चे को कह सकते बेटा ऐसे लेकर और ऐसे नीचे बेंड हो जा और आपको आ जाएगा बच्ची की बॉड़ी फ्लेक्जिबल उसी प्रकार माइंड भी फ्लेक्जिबल होता है उनको जैसा हम एक्सराइज देंगे वो करेंगे और उनको दिख जाता है ऐसा होता है मैंने अपने इस में 25 एज में किया मैंने दस दस घंडा प्रैक्टिस किया सब्सक्राइब मुझे अंदर वाली कॉस्मिक इनर्जी चक्राइब दिखते हैं लेकिन बाहर का नहीं क्यों विचार यह वाला सर जैसे मानलो अभी मेरे दो बच्चे है ना एक बारा साल का तेरा साल सब्सक्राइब कर लिए बस आपको पंदरा मिनिट का मेडिएशन है में से लिए कह रहा हूं बाद में आपको कंटीन्यू और उसके लिए में सपोर्ट दे रहा हूं 30 डेज हो गए तो प्रोग्राम खतम हुआ नहीं 30 डेज के बाद भी आपको प्रैक्टिस करना है पंदरा सब्सक्राइब कर सकते हैं यहां पर नंबर है और आप इसके अंदर कर सकते हो बहुत सुझनार करियर ऑपरचनियटी यह चीज़े में लॉग्डाउन में किया ओन्लाइन में इसको लेके गया अफलाइन में मेंने काफी इसमें सब्वलता भी पाई है और मेरे पिछले साथ सालों का अन्वा है तो मैं आपको एक गाइड कर सकता हूं एक करियर ऑपरचनियटी नेक्स लेवल का प्रोग्राम होता है जहां पर आपको ऑनलाइन ट्रेंड करते हैं जहां पर मैं उनके लि कैसे पता चला कि मिड़ ग्रें अक्टिवेशन जैसा साइंस या फिर ऐसा कोर्स होता है वीडियो भी यूट्यूब पर देख रहा था लेकिन एक दिन आइसा हुआ मेरे माइंड मैं आइसा खहला ना शिकना चाहिए लेकिन आट-दस दिन में आपका फेस्गूप कर मैंने ग्रेंगे आपको पॉंटर्ग किया था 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 रही हम घृतार रही है तो अधी तोड़ी आती नहीं अ मराटी में बता रहे कि हमें पढ़ाय में जब करते हैं तो उत्सा आता है और पढ़ाई करते समय जो अलगी लेवल का है काफी लोगों के पेमेंट आये है और जरू कहूंगा आज यहां पे 14 पीपल ने करना है तो मैं बताओं आपको यह चीज़े करने से किसी का यह डाउट है इसके कोई यह तो उसका भी सोलुशन में बताओं अपी कोई सवाल लेते हैं फैंड जाते हैं कहां पे बिटा पापा बोलो सब पड़ाई का जो अइसे आंखे खूल के पढ़ने को उसको बदल देंगे आख यह तर्फर आंके बन करके पढ़ाई करनी है आपको जैसे ब्लू कलर की लाइट में ने देखा ता न आपको बताया ता ब्लू कलर की लाइट देखो ब्लू कलर की लाइट अभी क्या है आखे बन करके दिख रही है जब आपके बच्चे एक मेना कंप्लीट होता है ना उसके बाद उसको आखे कुलने की बाद भी सभी तरफ ब्लू ब्लू दिख सकता है दिख जाता है यह कुछ अगर पढ़ते हैं तो कभी इनसे वही चीज़ अगर एक मेने बाद पूछो तो यह भूल जाए यह देखो यह वीजूल मेमरी है इसके उपर हमने काफी वर्क किया है मेमरी के उपर और सबसे इंपोर्टन बात क्या है पता है और एक चीज़ बताऊंगा आपको बोलना नहीं पड़ेगा कि बेटा तो पढ़ाई कर एक च अधवेद का बात बीच में भी किया था अधवेद का जो प्रॉब्लेम था पढ़ाई का इन्हों ने इतने डॉक्टर को पढ़ाई करता है और वह तारे जमीन का पिचर सभी को पता है ना क्या बोलते हैं उसको टिकले सिया का था वह जो विमारी होती है बच्चों के अंद वाओ वाओ वेरि गेश्वेएज है शान्त हो गया प्रॉबील टीवी का क्या है क्या है नै, करें पहले तो रिमोट छोड़ता ही नही था, अभी अहमें टीवी नहीं लग लगए क्या यानिサव भी जो बढ़ाव है और इसले यह तो एंका इंट्रव्यू, आपन उसले रह उनके कुछ doubts होते हैं, queries होते हैं, सच में यह फाइदा करेगा क्या, इतनी बड़ी risk लेनी है, बच्चों के लिए, हम करेंगे तो नुसकान तो नहीं होगा बच्चों का, या फिर हमारे पैसे waste होगी क्या, या फिर नहीं करना चाहिए, तो ऐसे confused parents को आप क्या कहना चाहिए, क हमें भी यह लगता था, पूच ब्रेन के उपर, साइड एपेक्ट होगा क्या होगा, फिर हमने एक ही दिन में इसका इतना बदलाव देखा, ये इतना अच्छा कोर्स पहले हमें मिलना चाहिए था, और आपने बहुत ही beautiful decision लिया, हमें doctor के पास doctor भी उसके पास इतना बदला की इताकत ध्यान के और मुझे यही मेरा सपना, यही मेरा mission है कि मैं सभी बच्चों को जो ध्यान करनी की जो process है, जो भी techniques है और वो standard हो, बच्चों में पढ़ाई के लिए मैं बताना नहीं पड़ेगा, तो पढ़ाई कर खुछ आके करेंगे, ठीक है, तो यह अटबो, मैंन कुछ कहना चाता है, यहाद बूलिये सारण, मौर्निंग में आपसे को करना, करेंगे, करेंगे, कोई बात नहीं, बोलीये स Finnish आ है, ढूलिये, बोलियेperson, ही बोलिये, sorry, हर अहाँ, तो बीमिन, पैंपर na uno, की हैसर आपने दुसरे number पे, लिए लेकिन वुष्ट नंबर से स्क्रीन शॉट बेज़ें साथ जिस नंबर पर पूर्स चाहते हों क्योंकि हमारी जो मीटप्स के लिंक है उसके जो पासवर्ड वह आपको जो है ना आपकी नंबर पर मिलते रहेंगे जिस नंबर से आप भीजोगे याने कोर्स बेजने से उस नंबर से बेजो जिस नंबर पर प्रकूर्स चाहते है उस नंबर से देजुए फिर मुझे फोन कर यह सर यह मेरा नंबर है इसके उपर को इस चलिए औब बात ना एक लास्ट वीडिए दिखा रहा हूं प्लीज इसको देख लीजिए और बाद में हम इतेग खतम करेंगे कि इतना बढ़ला हो इंडियास का जो नंबर वन बॉय है तर अक्टिवेशन का मैं कहता हूं कि सबसे बड़ा एक्टिमेंट इन्हों ने किया था इसका जो चीज सीके जीत रिवेदी जाल से देखिए जीत का एक छो वाह हर बॉल को पॉफेक्टली कैच कर रहा है ओहो सूपब यार फर्राटे से स्कूटर चला रहा है और तो और सबसे ओमजी वाली बाद सुई में धागा डाल रहा है पर कैसे भाई कैसे राइज ये कोई मैजिक नहीं है और ना ही कोई ट्रिक है अच्छली जीत ने अपनी कड़ी महनत से जीत हासिल की है मिट ब्रेन अक्टिवेशन टेकनीक से जिसकी वज़े से बंद आखों में भी इतना ब्रेन अक्टिव हो जाता है कि वो सब काम कर लेता है जो हम खुली आखों से भी नहीं कर सकते चूंकि जीत ने मिट ब्रेन अक्टिवेशन की ट्रेनिंग क वो मास्टर कर लिया है, उनकी इंट्यूशन कपासिटी और सिक्स सेंस भी सूपर आक्टिव हो गई है, इसलिए यह ब्लाइमफोल होकर भी सब कुछ परफेक्ट करता है, जीत इसमें से तू तू वन नंबर बेर निकालो, तू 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 वन, तू तू वरी गुड, वे यह कैसे हुआ, बुक उल्टी पकड़ने के बाद भी ब्लाइंड फोल्डिड जीत ने सीधी रीडिंग की, जीत का तो अपना ही स्टाइल है, चौदा साल की एज से जीत ब्लाइंड फोल्डिड चेस खेलता है, और तो और ऐसे ही उन्होंने कई चेस कॉमपेडिशन भी जी तो यहां पर मैं रुखना चाहूंगा जिन्होंने रेजिस्ट्रेशन किया है, लबख मुझे 17-18 अडिमिशन लग रहा है की हो गया है, और अगस्ति सब बोलना चाहते है, यस, बोल ये सब, अन्मूट कीजिए, प्लीज, अन्मूट कीजिए सब, अन्मूट कीजिए सब, लगिन, आपको मिल्ट कर दिया फिर से, अन्मूट कीजिए, आपके क्लास्ट जो ऑनलाइन होगा तो तो डिसकंटीनू हो जाए ना सर, उसके रेकोर्डिंग है अल्डिडी, तो वो आप समय है, तो आप ATM मंडीक है, कुछ भी वेरी जे वो सबी चीजे, पैरन्स को जब बत ओके, तो प्लीज यूटूब पे लाइच चालोगे ना, यूटूब से फोन आते हैं मुझे, ओके, तो प्लीज आप कोई डाउसे क्वेरीज हैं, ओके, मैं चाहता हूँ कि लास्ट में इतना ही कहना चाहूंगा, आपको मैं नुसकान नहीं करूंगा, आपको मैं फाइदा बहुत देने वाला, बहुत, जब ये कोर्स खतम हो जाता है, हम सभी पैरेंस के फिट्बैक्स लेता है, और उसमें जो बढ़ला हूँ आता है, मेरे लिए वो हार्ट टचिन होता है, और मेरे जो मोटिवेट करता है, और भी आगे जाने के लिए, तो देली मोबाइल से लग नाइस, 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 उसके लिए मैँ बहुत खुश्ट हो सा, अर इवाद में स्कूल टीचर से स्कूशन सार को है, तो एक प्रिटीकोट बढ़ला हूँ, पांने के लिए कुछ प्रॉब्लम ने कर रहा सारुन, नाइस, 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 लिए लिए आपने हिंदूस्तान का पोई भी बच्चे इसमें जोइन करके, अगर ये सिख्षा लेए ना, तो हाईली एक स्टार बन गया सम्झें सरु, पमपन तरी सम्पन सरु, इसमें डाउट नहीं है, नाइस, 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 लोग को लेना चा तो यही मैं चाहता हूं कि यह सभी बच्चों के पास जाए और मेरा दस लाग बच्चों को मुझे यह चीज़े सिकानी है क्योंकि कोई नहीं चीज होती है हम उसको चीजों को ऐसे सोच अगर अपने भी डाउट लिया होता क्या पता यह सच यह जूट है अगर उस दिन पीछे एक कदम पीछे दाले तो अपने लिए पूरा लास बनता था क्या तो बने ना बने के बाद हम तो बहुत पूरा इंटार फैमिली बहुत कुछ है सब्सक्राइब बताओ स्वीडियो वीडियो सेशन कैसा लगा आपको यानि वीडियो कोर्स कैसा था आधे ने ने में पहला वीडियो शूट किया था समय में ने बनायाना वीडियो विडियों को मैरे मलत में चीज सुनी थि स्ट्ट्यू जोप के बारे में कि आपल मोबाल के वो कहते थे कि हर चीज हम बिजनेस में आते या प्रिजनेस करते हैं कुछ भी बनाते न पहले हमें अच्छा लगना चाहिए वह वाउ का मोमेंट हम पहला आना चाहिए और वह जब अभी भी मेरे देखता हूं मैं देखता हूं कि यह क्या बनाया है तो कितना जबर्दस बनना गया है वह बनने की पीछे भी कुछ तो भी एनरजी का काम था वह जो मिझे और काफी हमने महिनत भी ले आता है रात को में दो-दो धाई-डाई बजए वह सभी चीज़े करता था तो वह सभी महिनत आज मुझ इसलिए हमने मरी मैं कैरेंटी दिया था सब्सक्राइब को याद होगा हमने यह प्रोग्राम को मरी वैं के दिया है हमारा इंदुस्तान का हरे बच्चे बच्चे को यह दालना चाहिए जैस जैस बोले तो अफना इंडिया बिल्कुन एक साल दो साल में बहुत इंपरू सब्सक्राइब करना करने के बाद वो लोग आपको रिटर्म बहुत हैपी से यही मैं चाहता हूं कि कि इसे बिनिफिट मिले अपी बने बच्चों के लिए पर बड़ी लिवल पी वो चाहिए और एक चीजी है मैं जरू कहना चाहूंगा कि 15 साल के बाद जब आते हैं मेरे आपके पास सर मुझे करना है मुझे करना है मैं क्लियरली नहीं बताता हूं आपके लिए नहीं होगा लेकिन यह उपर्चुनेटी आपके पास है जैसे मैंने अपने क्यूबन में जब इस 25 एच के सुना तो मैं चाहता कि आप यह गल्ति ना करो पके मेरा इंटेंशन है कि आप यह गल्ति ना करो बच्चों के लिए जरूर प्रयास की जो और बुर्जों सिखाईगे मेरे पास ना हो किसी और से सिखाना चाहते हो जरूर जाइए मगर फड़ एक्टिवेशन करिए इस नौलेश को हर बच्चे के पास यह तैलेंट अल्डरी पढ़ा है आंके बन कर है तो वहां तक ना पोचें इसलिए आप कर रही है ठीक है क्या क्रिट काड़ पेमेंट का भी ऑप्शन है सो नो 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 हमरी पास अभी फिला तो नहीं है सो आप इसको ऑनलाइन गूगल पे फोन पे पे कर सकते हैं या फिर अगर ऐसे कुछ भी प्रॉब्लम है आपको पेम करने के बाद एक बी टालेंट आया ना उसके अंदर वह अजयूबा बन सकता है अजयूबा जैसे एक स्टुडेंट है उन्होंने थर्ड अक्टिवेशन किया और लोग शौक में बैट जोग गए देखिए लास्ट वीडियो दिखा रहा हूं बाद में खतम करता किसी के कु नहीं लगता है तो मेरे दो मोबाइल से यूट्यूब पे जाओ डिस्क्रिप्शन में जाओ वहां पे दो मोबाइल से स्क्रीन शॉट नहीं बेच पा रहा है ऐसा कुछ है तो वहां पे जाईए और अभी वे फोन करने के लिए एक्टिव मोर में आप फोन कर सकते हैं मुझ पढ़ने वाले हों सूं करके आप किताब पढ़ेंगी हां वन्स अपान अटाइम देर वाज एन एक्स्प्लोरर नेम जान डिसूजा इट वस कॉल्ड सो बिकॉज नोबडी रिटर्न अलाइव तो मैं किताशी से पूछना चाहूंगे सर हम यह जानना चाहेंगे कि यह जो क अब इसने करके दिखा है वैसा तो जादू लगता है बट वो सेंसरी सप्स्टूशन है स्मेल सेंस यह तक सेंस वह हम यूज नहीं करते तो वह विजन सेंस को रिप्लेस कर सकते हैं स्मेल सेंसे और टर्च सेंसे ब्रेन एकसरसाइजेस मेडिटेशन उन सब को कम्बाइन करक एक कोर्स तयार होता है जिससे बच्चे की इंटुशन स्किल्स, कंसेंट्रेशन, फोकस वह सब बढ़ता है इसका मोटो ही है यह इस प्रोग्राम का की लाइफ टाइम गिफ टू दा चाइल्ड बहुत ही अद्बुद ये एक भेंट आपने अपनी बच्ची को दिलवा दिए एक मेटिंग एड हो रही है और किसी के कुछ डावट से प्वेरी से देखें काल मी ना हम यहां पे बाई कर रहे है थैंक यू सर् झाल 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 झाल